सरदार जिस्वन सिंग अमन्ता नोवल है पापा जगर्ल गुल्लीन पहला अंग आज फिर उही गल हुई है जो पिछले कई दिना तो हो रही सी मेरी कोशिश दे बावजूद मैं अपने आपते कबू नहीं सी रख सकी अते स्कूल नों आके एकदम रो पई सी क्यों रो पई सी ये मैंनू आप समझनी सी आ रही इसे तरां कल भी होया सी ते परसों भी मेरा स्कूल साड़े शेहर दा एक मन्या होया स्कूल है Sacred Heart जेकर इनू सबतों वदिया होन दा दर्जा ना भी दिता जाए तांवी ये शेहर दे सबतों वदिया स्कूलां विच तां जरूरी गिणया जानता है मैनू याद है कि आज तो तिन साल पहला जदो पापा दी बदली इत्थी होई सी ताब पापा नू मेरे दाखले दी बहुत चिंता सी वो कई स्कूलां मेच जून दी कड़क दी तो पुविच फिर दे रहे सन पर स्कूलां दी पिंसिपल मिलन नूई त्यार नहीं सन हुन दे अवल ता गेट तो अंदर ही नहीं जान देता जान दा सी ति जे अंदर चले भी गए ता दफतर दा क्लर्क जा रिसेप्शनिस्ट कोई गल नहीं सन कर दे सिर्फ एहो दोहरां दे सीट है नहीं जी अटवीं क्लास दी हुन ता दाखली होया तिन मेनी हो गए पहला किते सुत्ते रहे ओहो ट्रांसफर होके आयो नहीं जी सीट है नहीं प्रिंसिपल नू मिलके की करोगे ओ सीट कितो पैदा कर देगी एक दो थान तो यह भी जवाब मिलया सर्विस कर देओ फिर ता डोनेशन भी किननी को दे सकोगे सेकर्थ हाट दी रिसेप्शनिस ने किसे तरां प्रिंसिपल नू मिलन दा समाँ दे देता सी जाई कैना ज्यादा ठीक है कि प्रिंसिपल मिलन नू त्यार होगे सी वे वस शी स्टाजिग अलिया पहला किते पड़ दी सीए मैदम, we have come from Chandigarh and she was studying Was she in a convent? No man, she was not in a convent but she was very good at studies, she was always getting 90% to 95% You can give her a test मैदम असी चंडिगर तु आया, नहीं होते convent नहीं सी परे पड़ाई बहुत वदिया नती कर लें दी है नबे तू 95% तुसी ओदर टेस्ट ले सकते हो पपा दस्देहन के प्रिंसिपल इस गलनल खास पर बावत नहीं सी हुई पर फेर वी एदा टेस्ट लें ली मन गई सी ओके, you bring her tomorrow for the test if she scores 60% or more, we'll admit her ठीक है, तुसी कालो दा टेस्ट द्वादियो जियो दा साट परसेंट जान ज्यादा नंबर लेता सी, उनू दाखल करलांगे अगले दिन पापा मैननू लेके स्कूल गये सन स्कूल दी बिल्डिंग देखके मेरा मन बहुत खोश होया सी अते मैं देली दिलविच पापानू सलूट केता सी ते वाइगरू अगे अरदास केती सी के मैननू एथे दाखला मिल जावे वाइगरू ने मेरी ते मेरे पापा दी अरदास सोन लेई सी मैननू लुद्याने दिवधिया स्कूल च दाखला मिल गया सी उस दिन पापा दे चेरे नू देखके मैननू थोड़ी हैरानी भी होई सी क्योंके पापा कदी भी अपनियां पाव नामादा दिखावा नहीं कर दे अते इनने खुश मैं आना नू कदी नहीं सी देख्या अगले दिन फीस जमा कराउन तो बाद उनाने बड़े मान नल सब नू क्या सी उने प्लस टू ताक इत्थी पड़ेगी जे मेरी बदली भी हो गई तावी एत्थी रहेगी जे लोड पई ता होस्टल विच नहीं ता मैं एकल्लाई जा मांगा जित्थे भी बदली होई पापा ने मेनू खास तोरते क्या सी इस स्कूल विच बहुत अमीर करांदे बच्चे पड़ दे हन तो एक गल्दा त्यान रखने के उना दी रीस नहीं करने ये ना होवे के तू सानू बंदे समझण ही हट जाएं तो हमेशा उत्ते ही देख दी रहें नाले एत्थे रह के तू अपना सारा त्यान पड़ाई विच भी लोणा है ताके सारे असी सारे सिर उच्चा करके कह सकिए गुलेन साड़ी बीटी है खैर मैं किते दी किते पहुंच गई मेरा स्कूल साड़ी करतो लगपक डेड़ किलोमीटर दी दूरी ती है ते मैं साइकल होते स्कूल जन दिया मेरी एक मुश्किल है कि मैं कोई भी कम स्वेरे जल्दी ने गढ़ सकती आम तौर उत्ते मैं साड़े पण्च पॉने छेदे करीब उठती है पर इस दे बावजूद मैं सात वजे तक मुश्किल नल त्यार होंदी है लगपक रोज एहालत होंदी है के त्यार हुन्दे हुन्दे सातवाज जान्दे हन ते ब्रेकफास्ट करन्दा मेरे कुल बिल्कुल टाइम नहीं हुन्दा बड़ी मुश्किल ना लददा प्रांठा जा एक ब्रेट दा पीस खाके एक कप दुद दा पीके मैं स्कूल नू दोड़ दिया इस दौरान जे मैंनू कोई भी बुलाँदाया ता मैंनू खिच चड़ दिया ते कई वरी मैं स्कूल जान लगी भी रोपेंदी है इस वेले जे पापा उठे होन तो भी गुसे चा जान दे हन अजे परसों दी गल है मैं बातरूम विचो नहा के निकली सी के मैं ममी नू क्या ममा जल्दी आओ कंगी करो पापा अपने कमरे विच्चों ही खिज के बुले सन हुनकी आग लग गई है जो बुजान जाने चाली मिंट तो बातरूम चलाई हन नहां दिया बार बार दर्वाजा खड़कॉन दे बाब जूद जे निकली हुन दिया है तो जल्दी उठ चाया कर साथ दे पांच वजे तैनू उठ हों दिया तां तू किते छे वजे जाके उठ दिया फिर पंदरा मिंट लेट्रिन वेच ते पंदरा मिंट ब्रश करनते लोनी है उसवेले निपता हुनदा के देर हो रही है मैं चुप कहां भी की गलां ते सचीया हुन दिया हन पर पता नहीं की गल है के सब कुछ महसूस करन दे बाब जूद मैं अपने आपट कोई सुदार नहीं लेा सकते जिनना पापा बोल दे हन उन्ही मेरे अंदर खेज वद दिये पापानू ता कुछ गय नहीं हुंदा फिर गुसा आने बहाने मम्मी जा मेरी दादी उते निकल दाए कई वरी मैंनू भी लग दाए कि मैं ठीक नहीं कर रही पर उस वेले ता जिमें मेरे अंदर कोई अधिक शक्ती काम कर रही हुंदी है ये मैंनू ठीक गल्त दा फैसला ही नहीं करन दन दी मेरे उते सिर्फ काली नाल बार निकल जान दाए पूत स्वार हुंदा मम्मी बिलकुल शांत रहन दी है कटो काटो पुरों ता एहू लग दै वोदी अंदर कोई खिज कोई चिंता होवे तक या नहीं जा सकता पर उप्रों बिलकुल शांत दिस दिये इक चील दे साफ शांत पाणी वांग इक वी लेर नहीं नॉट इवन अ सिंगल रिपल उनना पापा नू कुछ कहन दिये ना मैंनो मैं कहां तकंगी करन लग जान दिये मैं कहां दो मिन्ट रुखो तो बै जान दिये उनने कदी नहीं क्या कि तू मेरा किना टाइम में खराब कर दिये आप दस मिन्ट बाथरूम चे ला आवे तो कोई गल नहीं मैं एक कमेंट लेट हो जाओं, ता आसमान सिर ते चुक लेंदी है, नई, जिमें हो दे होते किसे गल्दा कोई असरी नहीं होंदा, वो बिल्कुल चुक रेंदी है, पपा कई वर खेज जान दे हैं, उन्ने आनी है, आप पे सेर नहीं आ सकदी, दसवींच पढदी है, तू के होंदी है दा सेर, किसे दी मदद तां की करनी है, अपना आप भी नहीं चुक सकती, साइकल तेरे डैडी, मेरे दादाजी, साफ कर दे ते कट दे हन, ते गेट खोल के खड़े रहन दे हन, के तेनू गेट खोलना भी ना पवे, बैग विच टिफन तेरी मा रखे, बैग तेर होंदी है, शर मानी किन्ने भी गुसे छोण, पापा अखीर ली गल नी कैप होंदी, पर जदो में अद्धी रोटी छड़ के तुरन लग दिया, तो ना दा पारा फेट चड़ ज़न दे, हुन छोटी बच्ची नी रही, साड़े ग्यारां वजे तक अद्धी रोटी उत्ते ही रहन है, अपनी सेथ दी भी चिंता ने, फिर में इने बाद मंजे ते पैजन दी है, सारे डॉक्टरा ने किया कि खाली पेट ही इंफेक्शन होंदी है, पर तेनू समझी नी आउंदी, तेनू ममे नू, किनी बार किया है कि सेर वाण तो पहला इनू रोटी दे आकर, दादी जदा दाजी नाल, खिजदी साइकल चाक के बार निकल जान दी, ज्यादा नी ता मिनेच, एक दो वरी ता इक लेश पैई जान दे, पर मैं अपने आपनों वे स्विच सुदार ले आउंदी, बिलकुल असमर्त समय दिया, पता नी की गाल है, स्वेर दे किसे भी काम विच मैं काली नहीं कर पांदी, पावे ब्रेश करन दा विला होवे, जा लेटरिन जान दा, जा नहान दा, जिन्नी मर्जी कोशिश कर दिया, पर एक दो मिंट तो वद फरक नहीं बन दा, इदली कौन दोशी है, किस तरह मेरी आत्ताम बढ़िया, मैंनू आप समझनी आउं ता अपने आप उते गुसा भी होंदा है, जा पिछले मिन नहीं मैं गुट्प्री देकार गई सी, ता मेरे पाणी पींदियां पींदियां, उन्हें अपना नमा सूट ट्राई करके, फिर कपड़े बदल लाई सान, जादके मैनू इस काम लई कटो कट अता कंटा लाग जा अते अफसोस इस गल्द है कि मेरी आदता उमर दे बदन नाल होर भी पकियां होंदियां जा रहे हैं, इंच लगद है कि जो कुछ भी मेरे कारवड़े मेरे ली कार रहे हैं, मैं उस सब कुछ अपना हक की समझन लग पेंगा, जिसनू अंग्रेजी विट कहन दे हैं, टेकन ग्रांटेड, मैं चौन दी आंके जदो मैं स्कूल लू आमा, तां गेट खुला होवे, ते कोई ना कोई मेरा साइकल फड़के स्टैंड दे ला दे वे, ते मेरा बैग अंदर ले जान ले, इंतजार कर रहे होई, मैं चौन दी आंके कोई ना कोई, मेरे मम्मी, दादी जी, जान दादा जी, क्योंके पापा ता दफ्तरी हुंदे हन, ते छोटे पैन परा, स्कूल, पाणी ग्लास विच पाके खड़ा होगे, इन्नी को देर वी मेरे कुलों बरदाश्ट नहीं हुंदी, के फ्रिज विचो पाणी कोई ग्लास पादे वी, I want that everything should be ready, जदों इस तरह न जैस उची आवाज नूँ भी कोई ना सुने, ता बदो बदी मेरी आवाज रोण हाकी हो जान दी है, ते मेरा रोणा निकल जान दी है, वैसे मम्मी दी कदी हिम्मत नहीं हुंदी, के उस वेले मेरे नाल कुछ बोल ले, जा मेरी मर्जी वरुद कुछ कई, परूवी ते इन सान ही है, कारदेर जे में विच कई वरी पाणी पाके रखना याद ही नी रहन दा, एहो जे वेले मेरी दादी मेरी मानू डांट देंदी है, ते मेरी गल्दी ही हमायत कर दी है, नियाना होंदा के उननू पाणी ते मिलना ही चाहिद है, लोग बड़ा कुछ कर दी है, निया हुन भी तेन देना तो इससे तरह हो रहा से पर सुन जदो मैं पंची तर दादा जी कूलर विच्चों पाणी साफ कर रहे सन इस करके मैं कूलर नहीं सला सक दे अते जदो मैं मम्मी को लोग पाणी मंगया तो मेरी आवाज विच खेजी सी कल फिर जे स्वेले में आई ता ड्राइंग रूम बेच पापा दे कुछ दोस्त बैठे सन मैंनू हमेशा पापा दे दोस्तां सामने इच्चे जख हुन दिया पर स्कूलों आके गर्मी बहुत लाग रही सी पामे के कल स्वेले बारिश बहुत होई सी पके हेट भी बैठया जा सकदा सी पर पता नी क्यों मेरे अंदर बेच्चेनी जी लगी होई सी मम्मा पाणी दो मैं चोटे बच्चे आमांग चीक की ममी ने पापा दे दोस्त लई जड़ा निम्बू पाणी बढाया सी उही मेरे वल कार देता आम बच्चा ता इस नलखोशों जान्दा पर मैं खिज गई ममी दे हर काम विचो नुक्स कड़ना भी मेरी आदत ता हिस्सा बन चुट गए पहले दूसरा पाणी देओ आपको कभी कुछ अपने आप समझ नहीं आएगा ते मैं लग पग रोई पई अजे एक कुछ चली रहा सी के पापा दे दोस्त चले गए ते पापा अपनी सोटी फड़ी लंगड़ाओं दे लंगड़ाओं दे साड़े बला आगे उनना दा चेरा देखके मैं ठठंबर गई दांद ते बुल कुटे हुए जिद्धा कुछ पी रहे हूँ अखान लाल मत्थे उते त्योड़िया पता नी आजकल मैंनू इंजी लगदा रहन दे के पापा हार वेले मेरे उते हार किसे दा गुसा कर दे हैं ओंदे ही पापा उची अवास्ट बोले की गल है क्यों रो रही है केंदी सी उद्धर कौन बठा है दादी जी ने हसके गल दुझे पासे पाउन दे कोशिश के थे पर पापा ये सुनके इनना गुसे चा गए कि मैं कबरा के दुझे कमरे चे चले गए शरम बिलकुल ही आणी बंध होगी एनू इहो कुछ से खौंदे ने स्कूल वेच के प्राणयानू करों कर दियो मैं तक हैंदी सी के उद्धरी चली जा नाले अंकलनू सची काल बुला के उत्ती ब्याजाएं दादी ने अपने वल्लों मौका संबालन दी कोशिश कीती पर पापा दा गुसा होर उत्ते चाड़ गया तुहीं एनू ज्यादा सिर्ते चड़ाया होया है एमें मगर-मगर फिर धीरनी है हरवेले तेरियां लेले बेपियां ने ही इदा दमाग खराब कर देता है हुन्ह चोटी है कुई? सारे करदा कम संबालन जोगी है पर इने अपना ही सारा बोज होरना ते सुटे होया है किने करना करदा कम? बारूं किसे ने उना? मैं ता केन्धिया, हुन्ही सारा कम करन जोगी है दादी ने अपनी आदत मुताबग पापा दी हां चाम लाई मम्मी बिलकुल नहीं बुली हमेशा वांग चुप करके रिसोईच कम कर दी रही दादी ने अपना ब्यान जारी रख्या ये दी माँ भी कुछ कही ता कुछ कही इने ता कदी बूलना नहीं पापा बार जांदे जांदे फेर मोड़ाए बस तेरी आए ना गला नहीं इनू सिर्थे चड़ाया हुए गल कुछ होई होए तेनू इना दी माँ तो बेना कोई देसदा नहीं जे माँ ने कदी कुछ क्या देता ता फेर तू चैन नहीं लेन देना असी एद्धा करीदा सी, असी उद्धा करीदा सी, इन्हों पता है के मैंनों कोई कुछ कही नहीं सक्दा, ताहीं सिर्चडी जान दिये दादा जी जो हुन तक बिलकुल चुप बैठे सन, एकदम चेरा लाल करके उठे ते बुले, तैनु का अका क्यों गुसा आया एकदम हुन भी बोली है, तू सनु एमी डांट दा रहना है, असी अपनियां अक्खांती जुबान कितना बंद कर लेगी, न्याने नु देखके बोल होई जान दा, जे तो अड़ी मननी नहीं, ता फिर बोलन दा फाइदा, चुपी रहा करो, पापा दी अवाज बिलकुली बंद ह हुगे, ये शबद उनना ने मूँ वेची बोले ताके कोई सोनना लवे, पापा दी एक खासियत है कि जिनना मर्जी गुसे छोन, जीनू मर्जी कुछ कह रहे होन, जोदों दादा जी बोलन लग दे हन, ता पापा जी ता चुप हो जान दे हन, जा उठके चले जान दे हन, म मैं तक कदी भी अपने आपनों नहीं रोग सकी, जेडा मर्जी सामने आ जाए, इस वेले सिर्फ पापा ही साधे का रवेच एक कमाऊ मेंबर हन, अते दादा जी दी ना तो कोई पेंशन है, ते ना ही होर कोई कमाई दा साधन, पर फेर वी साधे का रवेच, आखरी फैसला ह अमेशा दादा जीदा हुन्दै, नहीं, दादा जीदा नहीं कहना न चाईदा, असल वेच ता दादी ही सारा फीडबेक हुन्दै, इस मामले विच दादी दी काबलियत दा लोहा मनना पाएगा, बिलकुल लान पड, पंजाबी चे जीनू कहन देया, इल दा ना कोको नहीं हुन्दा, पर किद्दां सोडां स्तारां साल तों दुनियावी तोर ते पड़ाई दे सिखर ते पहुंचे व्यक्तियानों अपने अंगूठे हिठां दब के रख्या है, ममी ने दिली उनिवस्टी तो M.A.B.A. किती हुई है, ते पापा ने भी दिली तो M.A.C. किती किती है, ते ममी एवें, मैं तई हुँ कहन दिया, मैं कदो एदां के है, अपे तुसी कहन दियो, तो वद कदी कुछ नहीं कह सकी, किसी किसी विली मैनू इस गलते ही एनना गुसा हों दै, कोई गल पुछे, ममी जाता चुपरें दिया, जै माता जी नू पुछले के अपनी जम्मेवारी पूरी हुई समझ लेंदे, एतों तक के पापा ने कदी अपनी सलावी नहीं देती, जदों दादाजी अपनी सलाव दे देन, इना जबत पापा कितो लेंदे, एदी मैनू समझ नहीं आँदे, ते कई वेर मैं सोच दिया, काश मैं इस सुबा पापा तो इनहे पारेट कितता हुन्दा, शाम तक पापा दा गुस्सा काफी हाथ तक कट गया सी, अति वो अपनी आम जॉली मूट शा गया सन, गुरलीन जदो राजगुरु नगर जान दी सी, तक किना चिरफाल तू लगदा सी तेनू पांचन नू, पंदरावी मेंट ता होर लगदे सन, मैं उना देश अचानक सुवाल दा मतलब नहीं समय दी सी, ओदों भी तू एद्दें कर दी सी, उन पंदरावी मेंट पहला पहुंच जाननी है, ता भी ओहर हो न, पांच मेंट ता तू शान्ती राखी सक दी है, जद तक मम्मी पाणी पाके देवी, मैं चुप सी, क्योंके इस सवाल दा जवाब मेरे कुल है ही नहीं, असल च मैं आप कई वरे इस बारे सोच दियां, पर मैंनू कोई जवाब नहीं ओड़ दा, शायद देवीट मेरे कसूर सी, शायद साड़े कर दे महाल दा, शायद दे ली पापा दी कर दे मसलें उत्ते ना दखली वड़ा जिस तरहां दादी दादा कर देन ठीक है, शायद दे ली ममी जिमेवार है, जा शायद दादी दादा, जड़े हर वेले मैनू सेरुते चुक्की रख दे हन, ते मेरे मूँ निकली हर इक गल नो एकदम पूरा करना उपना फर्ज समय दे हन, इन नहीं नहीं, ओ एवी आस कर आते हन के ममी भी उसे तरहां मेरे मूँ निकलन तो पहलाईं, मेरी हर मंग पूरी करें, पर एद्दां कदी नहीं होया, सोगो हालत ए है, के ममी नू चार वारी कुझ कहो, ता इक वारी पूरा होएगा, जो दमें दादी दादे दे वतीरे दी ममी नाल तुलना कर दियां, त आते मैं स्कूलों आके पाणी मंग दी मंग दी, फिर रोपई सी, पाग दो, इदिले ये असी आज तो 15 साल पिछे जावांगे, गुर्लीन दे पैदा होंतों पहला, उस अकाल पूर्ख दी अध्पुत दे बे मिसालकारी गरीदा इक होर क्रिश्मा पैदा हो जुका सी, इक खोर बच्चा मांदी गरब विजपॉन चुका सी, जिस बारे शायद किसी नुवी पता नहीं सी, इस बच्चे नुवी अपनी होंद देरंब विच्ची अजीब जय महाल्दा समना करना पैरिया सी, इक अजीब जय उत्थल पुतल इस दी आले द्वाले सी, इस दी माने बि जमन तो पहला ही, अपना जीवन खतम होंदा नजर आ रहा सी, एक हकीकत है कि जदों वी बच्चे दी होंद शुरू होंदी है, ता गरब विच रखन वड़ी मां मैसूस कर दी है, इक अजीब तरांदी हल चल, जिस दी इनुदा सारा ख़दा पिता बार नुवंदा है, ते खान नुजी नहीं करता, एह हालत हर मांदी होंदी है, ते हर नव जम्या परोन ये शुरू आती चट के अपने तन ते हड़ना होंदा है, पर साड़े इस बच्चे दे केस विचे दी मांता बिल्कुली होसला चट चुकी सी, शाय देनु होसला देन वाला कोई सीवी नहीं, पर ये बच्चा इस तरांदा क्रिश्मा सी के अपना पूरा जोर ला केस महाल दा मुकाबला कर रिया सी, दिनु देने दी काया बदल रही सी, तेनु अपने आले दुआले दाते बार दावी कुझ न कुझ ऐसास हों लगा सी, इना दिना विट कोई दिनी ऐसा होएगा जिस दिन बच्चे ने मान दे मूड वेच खुशी दाय सास मैसूस कीता होए, पामे वजे पाव नमान दे दायरे तो बार सी, पर फिर वी जिस ब्रहमंड नालों जुडिया होया सी, उस दी मान से खालत पावनात्मक पेड तों पूरी तरां ओवेसला रहना भी ओखा सी, इक कु ती गत सुपना हों दे मान बढ़ना, नारी दी अजादी दे नारी लोन वले, कुछ भी समझन, मान बढ़न के ओरत अपनी अकांख्या दी टी सी छूं दिये, मान बढ़न के यो संपूरन ओरतों दा दावा कर सकतिये, पर एक कि हुजी मान सी, जो अपने गर विच इस रब् अक्षिश दे आणुते भी खुश नहीं सी, एक कि हुजी बंदन जा मुझबूरियां सन, जो अरत नू संपूरन ता तक पहुंचान दे इस पड़ादा विस मादी अनंद लेन तों, इस मानू रोक रहियां सन, इना स्वालां दा जवाब शायद सानू कदी भी ना मिले, ज एक दन इसनू सारा महाली बदलया बदलया लगया, अपनी होन तो लेके होन तक पहली वारी इसनू कोई बदला नजर आया, उस तुखे तुखे जे महाल तों, जिदा मुकाबला इसने बड़ी बहादरी नल कीता सी, अज को जैसा होया, जिस नल इसना अना द्वाला खुश नल चूमदा लगा, पर खुशी थोड़ी दबी-दबी सी, जिमें ए पावनावी खत्रा मैसूस कर रही हुए, अपने खात में दा, अगे वी एक दो वारी इस्तरांदा चोड़ा प्यासी, कुझ मिंटां ले, पर आज जे समा कुझ मिंटां विची खतम नहीं होया, तिन मह न्यादी चुप चाप गती हीन जिन्दगीतों अज निजात मिल गई से, अज पहली बारी उसनों कुझ उत्रा चड़ा दा समना करना प्यासी, लगातार हिल जुल दा, इस हिल जुल तो बाद एक एसास होया, अध्यात मक्शांती दा, जिमें मां किसी ऐसी थां गई हुए, जिते संगी तक तुना सुन के मां दी ऐसासां विचो हुंदा हुया, इद्यात मक्शा दा ऐसास इस तक पुझा, ओफ किना अनंद, क्यों आज तक ही ऐसास नहीं हुया, उस तो बाद पहली वरी कुझ सुआद सुआद जया नजर आया, जो अगे मुझ कुझ पैंदे ही मैसूस होया, कि जिन्दगी ते नेंद, इन्नी शांत ते सुख दायक भी हो सक दिया, अज मां इक वारी वी त्रबक के उठी नहीं, हैरानी दा आलम सी, कि अज की हो गया, अज तक जो हुंदा रिया, ओ की सी थी क्यों सी, कि यो तिन महीने वी इसे तरह नहीं हो सकते सं, इक तोखला वी सी, कि अगों की होएगा, कि ये महाल कि इसे तरह रहेगा, जब मुड़ ओही हनेरा पसर जाएगा, तीसरा अंग, अचानक एक दिन अंदर दी कुटन वद गी, इन्ज लगण लगा कि हून साख उट्या जाएगा, इस तरह लाग रहा सी, कि हून इस हनेरे विच बार निकलन दा समा आ गया सी, अठाई जन्वरी 1984, अज स्वेरे जदो गुर्णाम सिंग उठ्या, तरमनीक और उधिकार वली ने, उन्हों अपनी विगड रही हालत बारे दस्या, लगदा डॉक्टर नू सदना पैगा, सारी रात में मसां कट्टी है, तुसी जाओ डॉक् जिस दिनों आज तो चार-पांज मीने पहला दिल्ली उन्हों लैन अपने सौरियां दे गया सी, उद्धां वी व्यावता जिन्दगी दे लगपग, दो साला विच उन्हें कदी रमनीक नू इन्नी पीड विच नहीं सी देखिया सी, उन्हों कबरा आ गया सी, उन्हों अप ना करें, जी कोई ऐसी वैसी गल हो गई, ताय दे मापया ने ता जीन जोगे नी चड़ना समाज वीच, उता पहले इठंडे दुदनू फूका मारी जान देने, ये सोच दे सोच दे उन्हों जन्वरी दे महिने विच वी पसीनना आ गया, ते नाली पिछले लगपग, दो स साल उधियां अक्खा मुर्यों एक फिलम वान निकलन लगे, ए रिष्टा बस होना ही सी, नहीं ते ना ता रमनीक बहुती सोनी सी, ते ना उन्हा ने इस रिष्टे वीच ज्यादा दिल्चस्पी दिखाई सी, इत्थो ताके जदो गुर्णाम सिंग रमनीक नूँ उदे स् होन दे हन, ते खीरे रिष्टा हो गया सी, सिक परिवार होन कारण गुर्णाम सिंग दे कारवालया ने ता बस व्यादी तरीक पक्की करन दे कीती, ते दुसेरे वले दिन दाही व्या रख लिया, बाद विच पता लगा कि उदे सौर्याने सिक होन दे बावजूद पंडता तो मुहूरत वगयरा कडा के यो दिन पक्का कीता सी, पर इन्ने सालां बाद जे गौनल वेख्या जावे, तब पंडतां दी जोड तोड किसे कामनी सी आई, ए रिष्टा ना केवल दुहां परवारां लई, गुर्णाम ती रमनीक लई वी, सुख नलों दुख दायक वद स सिद्ध होया सी, गुर्णाम अपने माता पिता दा एक लोता पुत्तर सी, दो पैना दा एक लापरा, जे आई पुत्तर, जे हे पुत्तरां दिया मामां दे दिल वेच, एक अजीब जे तोखला बनेया रेंद है, उनां दे व्यान नू लेके, कि हुजी हुएगी नू, कि य बुड़ा पेच साथा ख्याल रखेगा, आद, अजे ही सोच सदका कई वरी जान बुझ के, कई वरी अनपो ओली, वो अपने पुत्तर दे व्याली बहुती काली नहीं दिखोंदे, जिस कारण पुत्तर दी उमर ज्यादा हो जान दिया, ते फिर उसले मान पुँदी कुडी मिलनी ओखी हो जान दिया, कुझ अजे ही गुर्णाम नालवी हो गया सी, गुर्णाम दी मा ते पैना अकसर हो देले योग कुडी बारे गलां कर दिया, गुडी कदी अपनी पाभी बारे सोचिया, किद्दां दी होनी चाहि दिया, बीबी मैनू ता इरा बहुत चंगी लग पतली पतंग जी मैनू ता बड़ी सोनी लग दिया, फिर हो गुर्णाम दी क्लास्ट पढ़ दिया, बाकी कुडियां बारे की करके सला कर दिया, लवली भी बहुत सोनी है, गुरी चट्टी पर उदा रंग बगगगगः, चलाक भी बहुत है, ओनी पाजी नू सूट करनी ह बंगालने, बंगाली कुडी साधिकार किद्धार जस्ट करेगी, अखीर गल फिर इरा उत्ते आजंदी, बिबी इरा ही ठीक है, पतली जी बहुत ही चलाक भी नी लग दी, तेनू पता बमनी है, आहू, फिरू मन जान गे, नाले तिरा पापा, कुझ देर चुप रहे के मैं तो कहनी है कि इरा वर्गी कुडी होए, ते अखीर एक इरा वर्गी कुडी दा रिष्टा आही गया, गुर्णाम दे नानकिया ने अपने नेडिक कुडी दी दस पाई, कुडी ने बिये किती हुई सी, रंग गोरा सी, पर देखोनू बहुत सोनी नहीं सी, गुर्णाम मैं तर कुडी वेखन दा मतलब रिष्टा पक्का ही हुंदा सी, कुडी नू देखे गुर्णाम ने एक ठंडा सा लेया ते मून निवां कर लेया, गुडी ने अपनी मानूं हुझ मारी ते गुर्णाम वले शारा कीता, पर हुन तक बहुत देर हुचुकी सी, विचोले ने पहला ही गुर्णाम दे नाने नल गल्ग पक्की कर ली हुई सी, पामें गुर्णाम दा निमों चुना चेरा किसे तो लुकिया नहीं सी रहा, पर किसी ने इसनू बहुती एहमियत नहीं देती सी, कारा के भी गुर्णाम चुप ही रहा सी, उदी नानी ने उनू परमाण ली क्या काका उनाने स्कूटर देने मेरे पुतनू नाले फ्रेज दोपरा आ कुड़ी दे पुत साले बावा हुं दिया बावा टुट भीता जान दिया गुर्णाम ने खिरके क्या हाई मैननू काका मुँँ मन्दा नी बोली दा रब सुख रखे गुड़ी दे बार-बार केंटे उदी माने गुर्णाम दे नाने नाल गल कीती पर वे चोलाए सुनेया लजान तो साफी मुकर गया गुर्णाम दा मुर्जाया जया चेरा देखके गुड़ी दे उदी मानू हौल पेंदे इककोई कमुंडा जी ओई खोश नहीं ता व्यादा की फायदा अखेर उना दिल्ली जाके सिद्धी चिठीक कुड़ी वाले आंदे कारी पादते असल च गुड़ी दी मानू गुर्णाम दी पसांद ना पसांद आ इनना ख्याल नहीं सी जिनना ओन वड़े समेदा अंदाजा लाके कबरा अगई सी अपड़े पेक्या मलो रिष्टा होन करके उनू लगदा सी कि उना दे कर विछोर ना दी दखल अंदाजी बाद जाएगे नले विचोला बड़ा तेज सी जड़ा व्या तो पहले ही मन्दा ने व्या तो बाद सानू के थे जीन देन लगगा वो गुड़ी नलसला कर दे उनू एवी डरसी के उता दिलियों कुडमा दे साल च एकदी बारी जा सकनगे पर गुर्णाम दे नान के ते उधी पैन दे सौरे उते मेल जोलवदा के साड़े कार वेच वद्धू दखलंदाजी कर सकती सानू तैनू पता है अपणे जीजे दा उता हो उद्धाइं ठंडे दुदच भूका मार दे उनू होर बहान ना मिल जाने गुड़ी तू अपपे लिख दे चिठी ये रिष्टा नहीं ठीक रेना इस्तो बाद गुर्णाम दे नानकिया ने ते जीजे ने कोई रिष्टा ना लेओं दे सौंखाले तुसी मुंडे नू कुवारा राखले ना असी ने होन बेच पेना अपने खान दान वीच दुना पासियां तो गुर्णाम पहला मुंडा सी जी ने मसी किती सी कुडियानू बहता पुडा अंदारे वाज ते नहीं सी पया वत्तो वाद जे बीटी ताकी कुडियां छाल मार दिया सन एसले ओधे ब्राब्बर पड़ी लिखी कुडि बारे दस पौनी ओधे रिष्टे दाराले संबब नहीं सी उना दी ब्रादरी विच वी पड़ियां लिखियां कुडियां टामियां टामियां ही सन उना दी पच्छान विच वी खर्बन सिंग दी कुडियां मे सी खर्बन सिंग नू सारे बोड़ा कैके करके जान दे सन क्योंकि उन्हें सुनन वाड़ी मशीन का नानो लाई हुए से केंदरी सरकार दे किसे दफ्तर विट सेक्शन अफसर लगा हुए से गुर्णाम दे माता पिता बिलकुल अनपड़ से उन्हानो लगदा से के हरबांस बहुत वड़ाफ से ऊदे केंदरी गुर्णाम ने अमयस ही किती सी गुर्णाम दे पापकाजी इस लई भी उननता बड़ाय असान मनतेशन क्योंकि एक हरबंसी से जी ने ऊनना गुर्णाम नू अग्जे पड़नल्य इसला देती सी हर बन सेंगनों भी अपनी कुडी लई पड़ेया लिख्या मुंडा चाहिदा सी असल विच ओधी आख कई चेरां तो गुर्णाम ते सी जोदोंने पहली वारे सुवेशे ते गल की ती ता गुर्णाम दे पापाजी ता बोली न सके पर गुर्णाम दी मानुए रिष्टा बिलकुल पसांद नहीं सी ओ गुड़ी नलसला कर दी ओधी तीमी दा नक बड़ा उच्चे ओ थोड़े कदे बोल दी या जदो मिल दी या बोला ही बोल दा तीवी ता मावर्गी होनी या नाले तेरे पापेदा पता है उता बोले नूँ पता नहीं की समय दै यूनता बोला चंगा लग दै पर जदों व्या होया फेर उने अपनी अपसरी चाड़नी है असी नहीं करना है रिष्टा नाले उदियां कुडियां तेन एक या के बीबी चुप हो जान्दी पर दिल चु सोच दी होर न सड़ा मुंड़ाई खोलन अखीर ना चौंदी होई भी उनानू अखबार वेच मैट्रिमोनियल दा सहारा लेना पेया दो वारी अखवार्च कड़वाया पर ज्यादा तर चिठियां उना दियास मुताबक नहीं सन जेडियां दो चार चिठियां उनानू पसांद आयां उनानू पत्तर लेखे गई पर किसे वल्लों कोई जवाब ना आया उनाने गुर्णाम नू पसांद कार लेया ते कुड़ी देखन लेई इनानू सद्धा देगई गुर्णाम गुड़ी ते उना दे मम्मी डैडी कुड़ी वेखन गई ए कुड़ी वी बहुती सोनी नहीं सी पर पिछले कुझ मीनियां चे काफी नर्म पैचुके सन इस फेरी दोरान कुड़ी बिल्कुल चुप रहे जो वी सुवाल पुछया जान्दा उदा ज्वाब होदी मां प्यो ही दिन्दे गुर्णाम ने मैसूस कीता कि चा पाणी लेई वी कोई उचेच ने किती गी सी अपनी होनवली पतनी नाल दो बोल सांजे करंदियो दी इच्चा दब्बी रह गई जो दों वापस परते ता कुड़ी चुप किती पिछे पिछे दर्वाजे तक आगे ते चुगाटता सहारा लेकी खड़ी होगे रस्ते विच गुर्णाम दी मामुड मुड के एहु दोरांदी रे मैनू ता कुड़ी बहुत पसंद गुड़ी देख्या कित्दा गाउं वांगूं पिछे पिछे आगे सी जिवें केंदी होवे मैनू हुने ही लाए चलू मैं ता इत्थे बज्जी हुआ गुड़ी देख्या कुड़ी नू एक कखर भी नहीं बोलन दिता माप्यों ने मैनू ता कुड़ी पसंदा अपने दिल चोनू ता सल्ली एसी के जिव माप्यों मोरे नहीं बोल दी ओ मेरी गलवी चुप करके मननी जाओ बिबी तु आपे बोली जानी है पाजी नू ता पुछले गुर्णाम कुछ नाम बोलिया पर पापाजी बोल पै मैनू ता आप कुड़ी पसंदा गुर्णाम चुप करके बैठा रिया पर उने अपने मुँँ हां करनतों पहला इक वरी कुड़ी नू दे स्कूल मिलन दा प्रोग्राम बनाया उना दिनांच मुबाइल फोन नहीं हुंदे सन लेंड लाइन दे भी गलोग सोखी नहीं हुंदे सी इसलिए उने अपने दोस्त जोशी दी मदद लई क्योंके रमनीक दा स्कूल जोशी दे कारदे नेडी सी उडर्दे डर्दे स्कूल जा पाँचे पर रिसेप्शन ते बैठी कुडी उना नू बिठा के किना चिर मुडी नहीं गुर्णाम दे टे डविच खोजी पैन लगी उदा दिल भी का ब्राउन लगा अखेर रिसेप्शनिस ने आके जोदों के आख वो मिलना नहीं चाती तक गुर्णाम दे पैरा हेटों जमीन नि आते हैं वो कौन सा तुझे जानती है एकदम कैसे आ जाएगी मिलने पर गुर्णाम पाणी पाणी हो गया सी उने कार पांच दे ही अपना फैसला सुना देता मैने पंजाबी बागवली कुडी नलव्या करना मूना मत्था जिनू सुनके सारे एकदम उदास हो गए दो दिन आम बाद गुर्णाम दी छुट्टी खतम हो जानी सी ते उने फिर मंडी चले जाना सी उत्थो आना कोई सोखा नहीं सी पहाडी रस्ता ते छुट्टे सारा परिवार निमों चूना जै बैठा सी के पापाजी दा एक दोस्त रिष्ता लेकिया आ गया हैरानी दी गाल सी के जो कुडी दे प्योनू नाढ ही लेकिया आ सी गुर्णाम बेच केडी कोई कमी सोना सुनक्खा चंगी नौकरी कला मुंडा कोई एबनी कुडी दे प्योनू हूर की चाहिदा सी वगले दिनी कुडी दे का अर्जा पौंची कुडी नू देखके गुर्णाम बाग बाग हो गोरी चटी गोल चेरा मोटिया खा मीडियम जया नाकते परमे बुल जो देखन वले नू निरंतर नियोंदा देंदे लाग दे सारा स्रीर गंडिया होया परया परया अद्धी बांदी कमीज वेचो दियां गोल गोल बाहां कुडी नू एक फिलम एक्टरस वांग पेश कार जिन्नाचिरों बैठे रहे कुडी दे बुल्लां ते दिलकश मुस्कान रही अजई कुडी नू कोई किद्दान नापसांद कर सकता है गुर्णाम नू अपनी किस्मत ते हैरानी हो रही सी सार्या ने उत्थे अपनी हांक है के कुडी नू शगन पढ़ा दता तुरन लगया कुडी वालया ने भी सार्या नू शगन दता एक्की रुपई पर गुर्णाम नू शगन देना कुडी दी मांपुल लगया जदों याद कराया ता कुडी दी मांकेंदी एनू नही देना आजे इनू फेर दे आंगी गुर्णाम नू एक दम चटकाजया लगा ते उदे चे एक दम उत्थो निकल के दोड जावे, पर हर्विंदर वल देखके, उने अपने आपनू संबालया, एक छूटी जी गाल पेचे निसोनी पतनी तो, उह हतनी तो ना चौंदा से। रावी चौंदे ओंदे फिर उचुपी रहा, एचुप ओदे जीवन दी पक्की स्क्रिप्ट बन गई लग दी सी, कदी पापाजी दे डारतों, कदी मान दा देल दुखान दे डारतों, कदी अपनी बेजती होन दे डारतों, उन्हों अपना मूँ अक्सर बंदी रखना होन वी गुड़ी ने ओदे दिल दी हालत मैसूस करके बीबी नाल गल छेडनी चाई, बीबी पाजी नूं चाई दा इसी शेगन, पर ओदी गल पूरी होन तो पहल नहीं पापाजी खेज के पाई, सारा एनू ही या, एदे करके सानू मिलिया, नहीं ता सानू का तु बुछ बीबी ने कोई जवाब ना देता, वो तो होरी सोचांद इवेंट डूब गई सी, होन वाली नूं बहुत सोने सी, इन्नी सोने के बीबी दे अंदरी का जीब जय डर पैदा हो रहा सी, बीबी ने दुनिया देखी सी, अकसर सोनियां कुडियां अपने आदमियां नू अपन लगा के शगनवाली गलनू गुर्णाम दे सामने वदा आचडा के पेश करना चाहिए, पर गुर्णाम दे पापेदे सामने वे गल नहीं वदा ना चांदी सी, कारा के उन्ने गुडीनू किया, आता बड़ा माडा कीता, उधी सासने, गुर्णाम ता उस वेले दाई थले लिथा बेठा, गुर्णाम दुझे कमरेज बेठाई गलन सुन रहा सी, पर हर्विंदर दी शकल जियों योदी अख्रमुरे आउंदी, ओ अपनी ख्यालां वेच गुवाज जांदा, बीबी एन्नी सोनी नून दा पार ने चोक सक दी सी, एकको एक मुंडा सी होदा, बुड अगले दिन गुर्णाम अपनी पोस्टिंग ते मंडी चला गया सी, दो दिना बाद योनों दिल्ली यों फोन आ गया सी, गोल मार्किट वाली गल सिरे नहीं चड़ी, कुडी दे माप्यांदा वेहार बड़ा डिक्टेटरी सी, ओ साड़ी कोई गल मनननू तियार नहीं हन, व्यादी तरीक वी अपनी मर्जी नाली फिक्स करनी चौन देने, असी के साड़ी कुडी ते जवाई पिंड पड़ांदे हन, उना दिया चुटियां जून जलाई चुन दिया हन, उना चुटियां विच्छी व्या करना चौन दे हन, नाले गुर्णाम दा मामा कैनेडा रह उने भी उना दिना चौन दे, तक कुडी दी मा कैनेडी की फर्क पैन दे, एक दिन दी चुटी लेके आ जानगे, सारे निया चुटीयां थोड़ी देखियां जा सकनेगे, असी ता फिर ना कर देते, पापाजी उदों दे बड़े उदासन, गुर्णाम ने अपने दिल ते पत्थर राखे क्या, ओ का तो उदासने, उदास ता मैंनू हुना चाहिएदा, केंदा केंदा रोप गया, मैंनू ता गे ही लगदा सी, के नी सोनी कुडी साड़े का रेजस्ट नहीं हो सकने, गुर्णाम नू लगदा के ए शेयर उदी हालतनू सामने राखके ही लिखिया ये न थी हमारी किसमत के विसाले यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतजार होता। हमें परगती है। पखंडवी कर दे हन। शायदे सब कुझ साड़े कर इनी वरी दोहराया जा चुक है, के इस तरह लगदा है जिस तरह मैं आप ये सब कुझ मैसूस कीता होवे, ते अखी बेख्या होवे। गुर्लीन जिद्धन तु आई सी उद्धन साड़े कार, सारा पेंड अपने पैरांते खड़ा सी, पर तु सारा दिन लादता ओन। पुवा केंदी, ओंदे सारी अखां पूरियां खोल के देख दी, सी एद्धर उद्धर, जिद्धां किसेनू लबदी हुवे, काले शावाल साने दे सिरते, लंबे लंबे। पापा ने भी एक दिन क्या, पता नहीं केडे विले मेरे तो ये फैसला लै हो गया, कि असी तेरा ओना पेंड विच्ची देखांगे, किते शेर नहीं जाना, पर जिद्धां जिद्धां दिन वद्धा गया, मेरा फिकर भी वद्धा रहा, अपने आपनों कोस दा रहा, पाड़ियां उत्रनी लगा सी, कि तेरे रोन दी आवाज सुन पई, ते मैं सुखदा साल या, मैं बड़ी बड़ी नोट केता है, कि सारे वार्ता लाप विच्च मम्मी ने कदी हिस्सा नहीं लिया, सारे जने पामे कुछ भी बोल दे रहा, मम्मी अपने काम विच्च लगी दादी नो ते जिद्धा किसे नो दोरा पे आजन दा है, एक वरी शुरू होन दी ता चोपी नहीं गर दी, ओधन स्वेरे यी तेरी मां कें दी, धर्द हो रही है, तेरी मां ने तेरे पापा नो डॉक्टर सदन ले किया, मैं किया डॉक्टर ने की करने, तेनू पता ने, मै स्वेरे कें लगपी, बस करो त्यारी, उन्हें तेरी मानुवी थक आदेता, सारा दिन असी भी परेशान हो गए, के इनना टाइम थोड़े लगदा है, पर उनू कुछ पता ही नी सी, मन्नू दी मम्मी, विमला, मन्नू दी दादी, मास्टर नी, सारे ही तेरी आले द्वाले बैठी, रहे सारा दिन, तेरे दादा ते पुआ, नमा टेप रिकॉडर लेके आये सी, जिद्दा पहले ही पता लग गया अंद है, स्वेर तो लेके तरकाड़ां तक, तेरे पापा टेपां बदल बदल के लौदारिया, शब्दानिया, पाठतिया, सब, पर तेरे जिद्द जी नहीं सी अनू ओदो, पावे मैं आजे पहुत छोटी सी, पर फेर भी मेरा दिल के से विले करदा, के मम्मी भी कुछ बोले, आखरे सारी परकेरिया विचे जिन्ना ओदा रोल सी, उन्ना होर के सिदा नहीं सी, उतक इंदर बिंदू सी सारे कटना करम दा, पर ओ कदी जी देखी, जो एना गलानू सुनके नी पीड सेर करन तो बाद आणी चाही दिये, दादी दा वारताला पजारी रेंदा, तेरा ना ता पहला ही पुआ ने रख्याया आसी, जिवेंजी में मैं थोड़ी बड़ी होई, ते मेरी परक करन दी शक्ती बड़ी गई, मैं मैसूस करन लगी कि जदू पुआ दा दादी लेंदी, ममी दे मत्य उत्ते हलकी जीती उड़ी पह जांदी, जब बुल सुंगर जांदी, जब नक दिया ना संटेडिया हो जांदी, पुआ केंदी, मैं ते तेरे पापा ने किन्ने ना रख्य होई सान, मुंडियां वाले भी ते कु का लब्दी लगदी, बस सवा में नई तू मांकोल रही हैं, उदे बाद ता तेरा दादाई तेनू चुक्के फिरदा रहा, पिंड दे पत्थरां में चोने तेनू स्वेरे भी ते तरकाला नू वी कदी स्टेशन ते, कदी द्रिया दे कंडे ते, कदी खेतां वीच, कदी चरने ते चुक्की फिरदे रहा, तू बड़ी छेती बैन ते रिडन लाग पेसी, तेरी नानी आई पूरे मिनने बाद, दादी दियां रोज ये हो गल्ला रह लिया, ज्यादा तार वो ए गल्ला उदू इं कर दी जदो पापा दर्फतर गए हूंदे, पापा दे आउन तो मत्था फड़के बैगया, केंदा लेकुडी आगी है, मैं क्या चल हो, मैंनू बड़ा गुसा आया, बे मामे दा की मतले मत्था फड़के बैन दा, एदा पापा जेंदा रहे, सुखी सांदी, मामे ने जे जो लेओना ना लियावे, पिंकी तेरी नानी तेरे लिए कोई केंदी सी मैं तो छेती छेती आ गई है, ते खान नू पता की लिए आई, तेरी मा ले, मूंगी, हाँ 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 रभा चार न्याणे अपने जम्मे, ते एवी नी पता के न्याणा होन तो बाद खान नू देना की है, तेरी मा नू मूंगी खा के कबज हो गई फेर असी दोड़े फिर ये डाक्टरां को हाँ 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 मम्मी येना गलांच कोई भी हुंगा राना देंदी कदी-कदी जदो मुड़ मुड़ के हूँ गलां हुं दिया रहनी तो उठके दूझे कमरेच चली जान्दी मेरा जी करदा क्यों मैंनू चुक के नाल ले जावे पर उन्हें कदी मैंनू नाल जान्दी कोशिश ना केती जदो मैं थोड़ा रिड़ना शुरू कीता ता मैं उदे पिछे जान्दी कोशिश करदी तब पुवा चाट मैंनू फाल लेंदी पिंकी आते नू एक बात सुनावा इकसी तोता ते मैं उदे नल खेड़न लग पेंदी जान दादा जी मैंनू चुक के को मन तुर पेंदे जदो मैं स्कूल वी जान लग पई तां वी ये सारी अंगलां बिलकुल एसे तरा नदोहराईयां जान्दियां रहिया जिद्दा जिद्दा मैंनू समझाओं दी गई मैंनू एन अंगलां ते खेजाओं लग पी सी पर मैं किसीनू कुझ नहीं कह सक दी सी ते अंदरे अंदर खेज दी रहन दी दादी केंदी तेरा नावी असी छेती रख लिया तेरा पपा कहांदा असी नहीं किसेनों बुलाणा ते नहीं कोई फंक्षन करना है तेरे पपाने पहले इस आज पाट शुरू किता होया सी जो दो पूरा होया उसे दिन तेरा ना रखन दा सी प्रोग्राम बढ़ाया तेरा पापा कहांदा जे तेरे नानकियानू सद्या भी आवि की पता हो आओंदे हन के नहीं इननी दूर नाले तेरे मामे ने ता मत भागं है फ़ाड़ लेआ सी फिरोनों का दा खर्च पोणा जेव कुछ नाले आये तासा नू सब नू तकलीफ होनी सी ले ऊना उना निकी सी तैनू दसया सी ना तेरी नानिस रानिया लेआसी ते कौन ले होंदा होंदा है। कौन दे गुर्दवारे पाठता पोग पाया। ते पहला अखर आया गगा। ते तेरा नाता पहला मिथ्या होया सी। वखो अख अखरा नाल गगे नाल रखया सी। गुरलीन को और। जिद्दा जिदा मैं बड़ी हुंदे गई। मैं सोचन लगी कि बाबाजी दिया स्राणि ले आंदियां ता केड़ी माड़ी गयाला। तो अनूता सगों खुशी होने चाही दिया। पर मैं केंदी किनू। उथे केड़ा सुनन दादी सुनन दे मोडवेच हुंदी सी। जे हो जे वेले किते पापा बैठे हुंदे ता हस दे हुए केंदे वैसे गुपाल कॉर भी रख सकते सी। गपाल पुर दे नां दे नाले पिंड़ी याद बनी रहें दी। क्यों गुरु लीन माड़ा। गुरु विच लीन होना। रब्दा नालेना। याद होना सारे अन। दादी ये कह के अपने तर्मात मां ते गुणे ग्यान नी होन दा सबूत दन्दी। ते क पता वड़ी होके ने किन्यानू गुरु नालीन करोना है। ते किन्या कु सिम्रन करना है न। दादी पूआ दादाजी ते पापा खिड़ खिड़ करके हास पैंदी। मैं भी हास पैंदी। पर ममी उसे तरा अंगुम सुम अपने काम वेच लगी रहन दी। जिवें गल्ल अठा दादी दे कैन मताबत। मैं शुरू तो ही स्वेरे उठ जान दी सी और उठके कदी रोई नहीं सी। जनाचेर पापा उठना जान मैं चुप चाप अंगुठा मुझ पाके चूस्ती रहन दी। ते ममी नाल मंजी ते पही रहन दी। बड़ी शामती ते सैन शीलता सी तेरे चोदों ता, मुझ पता नहीं तू क्यों खेजी रहने हैं। कुछ दिन पहला ही दादी ने क्या सी। पञ्वा अंग। पापा ने भी आखे मेरे नाल बड़ा प्यार की था। मैं पहली वरी ममी दे चेरे उत्ते खुशी दाय सास देख्या। थोड़े की चेरले शाम तीक ममी फिर उसे दरां चुप गुडप हो गई। उस दिन अजे सौन दी त्यारी कर रहे सां कि अचानक करवे छाल चल मच गई। दादी उस विले दादा जी ते पापा नू कुझ कह रही सी, दादा जी स्कूटर लेके आगे ते ममी पापा ते दादी के चले गई। जान्दे हुए ममी मैंनू बुलाके भी नहीं गई थोड़ी जी देर बाद पापा वापस आगे ते पुआ ते दादा जीनू कुछ कह की फिर चले गई मेरा रोन नू जी करे के जोर दी चीक मारा ममी तू किते चली गई है पर आवाज मेरे बुलां तो बार ना निकली पुआ ने शायदे देख ले आसी गुलीन ममी हस्प्ताल गई है भैया लेके आएगी सौझा हुन दादा जीने मैनू इक कहाणी सुनाई ते मैं कहाणी सुनदी सौण गई स्वेरे जदू मैं उठी ता ममी नू अपने नालना वेहके उदास हो गई रोन नू जी करे पर पता नी केड़े डारतों रोन दी अवाज भी ना निकली मैं अंगुठा चूसती पही रही पुआ ने उठके दुद्धी बोतल मेरे मून चलादती ते मैं पई पई ने दुद्ध पी लिया थोड़ी देर बाद पापा आ गए ते उन्हाने अंदर वड़ देई पता नी की क्या पुआ ते दादाजी उठी बैठ गए मैं आले द्वाले देख दी रही पापा ने मैंनू भी न बुलाया थे चुप चाफ दुजे कमरेच चले गए कुछ देर इस तरह गुम सुम्रेण थे दादाजी बुले तेरा किया मीठा लागय हर नाम पदारत नानक मांगय पुआ ने मैंनू दस्या पिंकी दीदी आई है बापा जी ने जाएगी दीदी को देखने थोड़ी देर बाद पापा के साथ चलेंगे मैंनू लगा कि केंदे केंदे पुआ रोन हकी हो गई है मैं बोलके किसे तो कुछ ना पुछ सकती सी ना कुछ गय सकती सी मम्मी कोल जाननू मेरा बहुत दिल कार्या सी पर कीनू केंदी के मैंनू होने मम्मी कोल लाचलो मेरी नमी आई पैन दा नाम सब ने सपना रख्या जदो मैं पहली वरी उनू देखन गई तो बिलकुली मास दा एक लो थड़ा जया लग दी सी शायद समा पूरा होन तो पहल नहीं प्यादा हो गई सी दादी ने मैंनू अपने नाल लालिया मैं मम्मी कोल जाना चौन दी सी पर दादी ने क्या पिंकी डॉक्टर ने मना किता होया क्या अंदा मम्मी गंदी है असी नी जाना आजे ये दे कोल मैं मम्मी दे नेडे ना जा सकी मेरा जी करदा सी के मैं सपनानू हाथ लाके देखा पर उनू भी केवल दूरों ही देख सकी ममी ने मेरे वल देखिया पर मैनू बुलाया नहीं थोड़ी देर बाद पापा ते दादी मैनू वापस कार लाया आई पुवा हस्पिताल रही ममी कोड दो चार दिना बाद ममी ते सपनां दो मेकार आ गए सपनां दे जनम देन तों कोई पंदरां को दिना बाद मेरी नानी ते मासीयों नू देखनाया ओदों ता मैनू बिल्कुल कोई समझ नहीं सी पर होन मैं सोच दियां के दिल्ली रेंदे हुए वियो इनने दिन क्यों नहीं आई ममी ने नानी नू पोछी लिया ता नानी चुप पी रही मासी बोली सानू चिठी कल मिली सी ओद्धान तो अनू पता नहीं सी वैसी मिलन आ जान्दे पुगादी अवाज इस तरहां सी जिमें होने लड़ पाएगी ओद्धान केड़ा तुसी मैनू दस्या सी ये नानी ने क्या सी इस सारे गल्लां ता कारी रहे सन पर एक दुजेवल वेक बिल्कुल नहीं रहे सी बिल्कुल चुप किती रही पुवार सोई वेच चाब नौ दी हुई कुछ बुली जारी सी जिदा किसेनू कुछ पता नहीं सी लाग रिया नानी जा मासी ने मैनू बिल्कुल नहीं बुलाया तुरन लगे नानी केंदी कुडे पिंकी तु ता बुली नी किते लुकी बैठ मार जानी है आप ता आगे इसी उन प्रानू लाया हुंदी आचली ये माम्मे कुल एदा की कुसूर है दे विच प्राय ने लिवना सी के तो अड़ी ती इने दाधी चुप ना रह सकी हाई हाई साड़ा मूवी बंद कार दे होगी मैं ता एमी क्या दत्ता कुडीनू बुल तुरन लगी मासी मेरी उंगली फड़के केंदी आजा चली ये मामे कुल उस मामे दा ना सुनके मैनू डार लगन लाग पेंदा सी मैं इक दाम उच्ची उच्ची रो उपई नई मैनी जाना क्यों कुडी दे देल च देल पॉंदेओ पता नी उथे जाके की कर देओ कुडी हफ़ता हफ़ता हटकोरे पर नोनी हट दी दादी ने फे टोक देता थोड़ी देर बाद दोमें चलीन गया तांकार विच कम साण माच गया छेमां अंग मेら जनम अठाई जन्वरी दाहे सपना दा जनम चार मैई दाहे जदो सपनादा जनम होया तग मेरी उमर केवल एक साल तिन मेने तिस साथ दिन दी सी मेरा दिल मम्मी को जाननू करदा पर मम्मी नी कदी मैनू अपने को बुलाण दी कोशिश नहीं कीती जि मैं आप ओदे कोल जान दी कोशिश कर दी तब हुआ जद आदी मैंनों खिच के अपने कोल ले जान दी ये तक गंदी है तेरी ममी गंदी है आजा तू मेरे कोल ममी नी कदी भी कोशिश नहीं किती मैंनों बुलाण दी जद मैं उदे को जान दी कुशिश कर दी तावी मेरा जी रोन नू करदा पर मैं रो भी न सक दी मैंनू लगदा के ममी सपना नू ज्यादा प्यार कर रही है उन सपना भी मास्ता लो थड़ा नहीं सी लगदी हॉली हॉली उ मोटी हुंदी जा रही सी खास करके उदा मूँ बहुत फुली जा रही है सी गोल मोटोल मेरा जी करदा उदे मूँ नू हाथ लमा पर दिल मुसोस के रहा जन दी इस तरह करदे करदे किनने दिन बीत गए ते एक दिन पापा आ गए सपना दे जर्मतो बाद पापा वापस चले गए सन पापा दियां गल्लां तो लगदा सी के होनो सानू लेन आई हा पर करदा महालिक दम सुनमसान हो गया सी मम्मी तक कदी भी कुछ नी बूल दी हुन पुगा थे दादी भी चुप़ी रहनी है सन मैनू समय नी आ रही सी के की गल्ले पापा दी चुटी कतम होन तो एक दिन पहला मैं दादी नू केंदे सुनेया फिर की प्रोग्राम बढ़ाया कादा प्रोग्राम दस्या तसी तो अनू पताता है उत्ते पाणी दी किन्नी मुश्किल है सारे जणी उत्ते किदा रहनगे ते दोहा नू किदा रखो एता सांब नहीं होन दी एत्थे भी पिंकी नू ता गुड़ी सांब दी है नाले तेरा पापा लई फिर दारंद है उत्ते कल्ली किदा सांब हो उवी ता जे छोटी है पापा चुप रहे जिमें कुछ सोच रहे होन पिंकी नू छाड़ जाओ एत्थे साड़े कोड सपना नू लै जाओ दादी ने क्या पापा ने एद्धा देख्या दादी वल जमें कैना चौनद होन एक एद्धा रोव एत्थे मांदे बिना पर उ बोल ले कुझ ने दादी दिये गाल सुनके मेरा दिल दैल गया पामे मैं पुआ ते दादा जी को लेंदी सी पामे मेरा नहौन तोन भी हमेशा तो दादी कर दी सी पामे मैं पुआ नाल भी बहुत प्यार कर दी सी पामे ममी ने मैनू कदी नहीं बुलाया सी पर मम्मी रेंदी था कोली सी, दादी दी गाल सुनके मेरा था सास सुक गया, पापा उथ उठके चले गए दुझे कमरे बिच, जिते मम्मी दे सपना पईया सन, शायद मम्मी नू पुछन गए हूँ, पर उद्रों कोई अवाज नहीं आ रही सी, पापा दी अवाज जुरूर सुनी, पर उद्रों समझ नहीं आया कि कह रहे सन, मम्मी दे अवाज नहीं आई, उस दिन राती जदो मैं पुछन दी कोशिश की थी, पिंकी गंदी मम्मा ते सपना नू जान दे पापा ना, असी ये थी रहांगे, बाप्यां दे जावांगे, खेल लांगे, उथे जाकी की करने, मैं अंगूठा मूँच पाले आते, चुंगन लगी, पता नहीं मैनू के स्वेले नींद आ गई, स्वेरे उठी ता मम्मी पापा सपना त्यार बैठे सन, किसे ने मैनू कुछ नहीं किया, मम्मी ने भी नहीं, हां बड़े दिना बाद उने मेरा मूँच उमया, पाप जी स्कूटर लाया है सन, मैं महसूस कीता कि पापा दियां खमिच हन जू हन, ते शायद ममी ने खमिच वे, पर दो में कुछ न बोले ते स्कूटर उते बैके चले गई, पुआ मैनू चुक के खडी रही, मेरा जी करदा सी कि मैं जोर नल उस कोड़ों छुट के दोड़ के स के मैं भी एथे रह के खोश सी, पर मेरे अंदर की हो रहा सी के मैं सारे नू दस दी, जिदी माई उनू छड के जान ली त्यार हो गई, सवा साल दे बच्चे नू उधी होर के ने की सुननी सी, जदो मैं पंजमीच पढ़ दी सी, पापा दी पोस्टिंग जमू कश्मीर अधसा होया, उदोनी अंगला मेनू काफी याद हां, सपना उदो चोथी च सी ते साड़ा परा, जो सपना तो तेन साल चोटा सी, उनू नर्सरी च दाखल करवाया सी, शायद उनी सो बनमे दी गाला जा तर्यानमे दी, पंदरा मार्च नू छोटी परा दा जनम दिन सी, पर उसतों एक हफता पहला ही ओ बिमार हो गया, ओधे मथेच दर्ध शुरू हो गया ते दिन विच दो तिन वरी ओदे नक विच जो खोन वगना शुरू हो गया सी, जदों वी ओदे नक जो खोन वगदा ता सारे कबरा आजान दे, पापा ता दफतर गई हुन दे सन, छोटे न परो मत्ठा दुखदा मत्ठा दुखदा करदा रहंदा. किन्य ये डाक्टरां को लों दोई बदल-बदल के लियानंदी परोदा दर्ध दूर ना होया. इस दोरान पापा काफी परिशान रहंदे, कदी छोटे नु डाक्टर को लेके दोड़ दे, कदी एक्सरे कराऊंदे ते कदी इंजेक्शन लुआन जन्दे कई वार किनी रात नून डॉक्टर कोल जन्दे दादा जी ते दादी सारा दिन कुछ ना कुछ बोल दे रहंदे ममी हमेशा वांग चुप पी रहंदे ना किसे गल्दा हुंगा रापर दी ते ना आप कोई गल्द कर दी एक दिन स्वेरे पापा ब्रश कर रहे सन के चोटा जोर दी जी क्या दादा जी मत्था उई कुटा बेवकूफ दादा जी उठे ते चोटे नू ता फड़ लेया पर उची उची बोलन लग पे तो अनू दिलिद्दर कितों प्या होया है ना अठ वजे उठके ब्रश कर दाए पाठ पूजा कोई नी जे तुसी दोनों सुखनी सावदा पाठ करो ता मुंडे दी दर्द इक दिन चाहट जबे पर तो अनू ता दिलिद्दर प्या होया है पापा जो छोटे दी चीक सुनके उद्धर नू जान लगे सन वापस अपने कमरेच आ गए मैं स्कूल जान ली त्यार हो रही सी ममी भी कमरेची सी ममी ने पापावल वेख्या जिमी सोच रहे होन के ममी कुछ बोलेगी ममी ने पापावल वेख्या पर बोले कुछ ना चुप करके मेरे कंगी कर दी रही पापा कमरे चे द्रों उद्रों उद्र तेज तेज चक्कर लाँ दे रहे जो में किसी एहम मसले बारे सोच रहे हुन अचानको भी दादा जी बांगुची बुले जे असी पाठ नहीं कर दे ता ये दी सजा छोटे जे बच्चे नूं मिलनी है कि दान दा रब बैत वाड़ा जो अपना नाम जपाउन लीक मासूम नू इन्नी सजा दे रहे है जे हो गाला ते मैं नहीं कर दा पाठ पूट इन्नी मुसीबत विच्वी तो अनू चैन नहीं है पर बोलन तो पहला उनना ने दरवाजा पीड देता सी ममी ने सारा दिन पाठ नहीं कीता टाइम भी किते सी पर शाम नू पापाजी दफ्तर दुआ के गुटका लेके बैठ गये सन इक दिन छोटे नू जदों बच्चेयां दे स्पेशलिस्ट नू दिखा के पापाई ताउना दा चेरा उतरे होया सी मैंनू तोना दे मूँ वाल देखके डर लगण लगपया अक्खा विच पाणी पर या होया सी चादा कपो बुलान तक लेके जन्दे पर बुलानू बिना लाई फिर थले मेजू ते राख देंदे जिमें डर रहे होन के हंजू चाव इच्ची ना पैजान की कहनदा गोल दादा जी ने पुछया पापा कुछ न बुलए रुमाल कड के एक्खा पुंजण लगपय जिमें अजे सोच रहे होन दसां के ना दसां बॉलदा क्यों ने की कहनदा असी डॉक्टर दादी ने भी पुछया पापा ने ममी वल वेख्या जि मैं कह रहे हूं, तू भी तब हुच, पर ममी कुझ ना बोले, उठके रिसोई वल नूं तुर पई, मैं ते सपना ड्राइंग रूम दे दूझे खुंजे च बैठियां चुप चाप इना वल देख रहें गयां सी, डॉक्टर केंदा ये दे सिर दा कैट स्कैन कराओ, चंडी गरतों जद दिलीतों, कैंदे कैंदे पापा हट कोरे लेके रून लग पई, दादी उठके दूझे कम्रेच चले गई, दादा जी भी बार नूं चले गई, रुसोई विचो पाणी दे सिंक विच पैंड ते पांडे खडकन दी अवाज उच् कम्रेच पापा रह गई, कल्ले ते चादा काप मेज उते प्यार रह गया, दो कुमेंट बाद दादा जी वापस आ गई, दादी भी बार आ गई, तिन्नों जणे रोन लग पै, मम्र रुसोई विचो नहीं निकली, मैं ते सपना एक दूझे दा हाथ फड़के उत्थे गड़ चले गई, छे साल पहला जदो सपना नू लएके मम्मी ते पापा कांगड़े चले गई सन, उस्तों बाद पहली वारी सी के मम्मी ते पापा दूझे सन नू छटके किते गई हून, उदों ताप हुआ मेरे नाल सी पर हून सिर्फ दादा ते दादी जी ही सन, पंदर विची पापा दा चेरा पीला हुगया, चंडी गड़ तो कैट स्कैन करा के आये सन, ते डॉक्टर ने छोटे दे सिर्विच रसॉली दसी सी, जिस दा इलाज सिर्फ अप्रेशन सी, मैंनू रसॉली दा मतलब नहीं पता सी, पर मैं किसे तो पोच्छ ना सकी, किसे ने समझे, पर हुण छोटे नू देखके मिरे दिल विच कुछ-कुछ होन लगदा, खाना पीना उस्ता लगपक बंध हो चुका सी, बड़ी मुश्किल नाल किना किना चेर बैठे रैन बाद एक दो चमचे जूस दे पीन दा जा होर कुछ खान दा, इक पासे नू सिर रक्के उ पियारन दा, दोनों हाथ जोड के उस सिर्दे थले राखलन दा, ना कुछ बोल दा थे, ना किसे वल देखदा, उनों स्कुण उठके बैठ भी नहीं हुंदा सी, इस दोरान एक दिन नाना ते नानी जी आए, जैं शायद जदों ममी पापा चंडी गड़ गए हुए सन, नह योस्तों भी पहला, उधों ता चोटा जे तुर्दा फिरदा सी, पावियों दा मत्था दुख दा सी, पर जे होन नालों बहुत ठीक सी, इक मिहने तो भी काट समय विच, कोई इनना कमजोर भी हो सकत है, ये मेरे लिए पहला ही तजर्बा सी, पावियों नानी नाना परो छेती चले गए, रात साडे कोल नहीं रहे, जम्मू विच्ची ममी दिपू आधी लड़की रहन दी सी, राती ओना कोली रुके, उस दिन राती ममी ने मैननू ते सपनानू दस्या सी, तेरी मासी ले मुंडा देखना आये हन, मासी दा व्या होएगा अगले मिनने, असी सारे चल लांगे, छोटे नू लेके ममी पापा फिर चंडी गाड चले गए, साडे पेपर हो रहे सन, इसलाई असी फिर दादी ते दादाजी नाल जम्मू ही रहे, रात नू असी सारे एक कमरे विच्ची सौन दे, दादी ते दादाजी आपो विच की गल्लां कर दे मैनू समझ ना उन्दी, पर कई वरी दादाजी खिज के बोल दे, ता पता लगदा क्यों की गल्लां कर रहे सन, तू की लेणा उना तो, क्यों हरवेले उना इन गल्ला इं कर दी रहनी है, खिज दे क्यों हाँ, मैं तो उद्ध्य हैं केन निया, दो तियां, दो ते किते माडे हुन उनानल प्यार नी हुंदा, नानी आई सकती सी, मसी ही आजान दी भी मेरियां पांजियां कलियांने, वग्ये कदों आई है, जड़े अपने जवाई दे अप्रेशन देनी आई, उनानू दोतियां ज्यादा प्यारियां हैं, जवाई भी ता पुत्तां ब्रबर हुंदे है, पाभी ते चाचा तो अडेनल किद्दां कर दे हुंदे सी, दादी नू अपने मापयों चेते आजान दे, ते उना दी वडियाई किते बिना न रह सकती, मैं ते सपना बिना कुछ समझे उना दी अंगलां सून दे रहन दे, अज बांसल मिले आ सी, क्यान दा सी गुर नाम द पेर पापा दा फोन आया सी, पिता जी की हाल है, अज फोन आया सी गुर नाम दा, छोटे नू पीजी आई दाखल करा दता है, कैन दा सी के पिता जी आजान अगले मंगलवार अपरेशन करोन है, अंकल दे जानतू बात दादी ते दादा जी चुप चाप बैठे रही, दादा जी उठके कमरे वे चक्कर लोन लाग पै, हौली हौली, कदे हाथ जोड लेंदे, कदे बाबाजी दी फोटो मूरे खड़े हो जान दे, दादी नू ते सानू छड के उ किदा जान दे, इस सोच सोच के उ परेशान हो रहे सन, पामे बांसल अंकल क्या गे सन, तुसी जाओ, असी एथी है गया, इत्थों दा फिकर ना करेओ, परोवी साडे कुल किनना कुछे रह सकते सन, उनना दा अपना कारसी बच्चे सन, फिर की करिये, अखीर दादा जी बोले, दादी बोलन लगी पर आवाज उदे गाल वेची रह गई, फिर जोर लाके मसा उदे गले बोले कर, तो अनु याद या, जदो बागपूर वाली कुडी वेखन गई सी, उदे दो परासन, पाबी केंदी गुर्णाम साले बामा हुंदे या, दो साले या तेरे जुआन, ता गुर्णाम दे मुह निकले बामा पाजवी ता जान दिया, अज सची उदियां बामा की किसमत दिती तु मेरे पुतनू, बामा पा नणियावी सान ता ओदे पुतनू, ता इस मुसीबत वेचना पौंदा, इनना कह के दादी जोर जोर दी रोण लागपई, दादा जी दियां खंच पाणी आ गया, ओर रोण हाके ता सान, पर रोंदे क्यों है, इसले जोर दी बोले, तेरा दमाखें हो राब हो गया, जिस वेले देखो उना दियां गला, पहला अपने गल्पई मुसीबत बारे सोच, जे तु होसला नी करेंगी ता मैं कितना जाऊंगा उथी, गरनाम कला, उन्हों कीने सला देनी है, ये सुनके जिमें दादी नू राबवलों कोई सो बोटी लाके, एक दिन ता असी रह लगांगे, ओखे सोखे, सत्मा अंग, इस तु अगले दिन दादा जी चले गए, जिस रात हो गए, वो रात मैं सपना ते दादी जी, एड़े व डेका अर्च एकल्ले ही सुते, दादी जी नू ता नेंद की ओनी सी, मैं भी सारी रात की, बार जरा जिननी अवाज हुंदी ता दिल दैल जांदा, दादी अपने डरल कोणली मैंनू केंदी, पिंकी सुती नी, डर कादा है थे, अपना कारा, नालवली कोठी चंटी हमेशा ही कली रहंदी है, मैंनू लगदा कि मैंनू कट अपने आपनू ज्यादा होसला दे रह पर उना दी अवाज विच अजीब जी सुन सी, जो मेरे स्रीर दे विच्चों चीर दी लंग जन दी, अगले दिन दुपैर तो बाद पिंडों पुआ ते उस दा वड़ा बेटा आ गए, ता साड़े साच सा आया, पर चेरे उना दे वी उड़े हुए सान, साड़े का अर व पुआ दी वी लोड नहीं समझी, शायद लोड सी भी नहीं, असी केड़ा जाना सी, पुआ ते दादी दियें गल्लां तो मैंनू इस सब कुछ पता लगा, इसे दुरान साड़े पेपर भी हो गय सान, ते रिजल्ट भी आ गया सी, पर क्यूंके पापा अपनी बदली चंड चंडिगाड करौन दी कोशिश कर रहे सन, असी नमी क्लास वीच दाखला नहीं लिया, छोटे दा ओप्रेशन हो गया सी, चंडिगाड पीजी आई विच, ओप्रेशन केंदे सी ठीक हो गया है, दादी अपना देल होला करन ली, अपई बोलन लाग पेंदी, पिंकी छोटे ओप्रेशन ठीक हो गया है, बाबा जीनू मत्था टेको, छेती ठीक हो जावे, असा सार्यान इहुन चंडिगाड जाने, उत्थे तुसी पढ़ना है, अपई थोड़ी देर बोलके चुप कर जान दे, मैनू लगदा कि ओ फेर कुछ गैनू चक गई, शायद है सोचके कि मैन जा मामे नू इस विले साड़े को लोनां चाहिदा से, स्कूल वेच कई वरी बच्चे गल्लां कर दे सन, कि उना दे मामा मामी जी, जा मासी जा नानी आये सन, जदों कोई इस तरहां दी समस्या का अर्चून दी ता ज्यादा तर मासी, मामी जा नानी आकी, उना दे कोडी र जाके मैनू की डार लगा रहन्दा सी, फिर एक दिन पापा चंडिगर तू आ गए, उना दी बदली चंडिगर दी हो गई सी, ते उना ने मकान भी करायते ले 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 आ सी, ओ होन सानू लेनी आये सान, ममी ते छोटा नहीं आये सान, साधी स्कूल तो ट्रांसफर सर्टिफिके लेके ते होर कागस जमा करा के, असी मैजान शायद जून विच चंडिगर आ गए, छोटे नू देखके खुशी भी होई, पर इस खुशी विच उदा सी सी, असी छोटे नू जिस तरा जान दे सी, यो छोटा नहीं सी, उदा स्रीर बिलकुल अकड़े होया सी, उदी असी अवाज मार दे तो हिलदा जरूर पर साड़े वल देखदा ना, शायद उनू अक्खां फोकस करन विच वी तकलीफ होंदी सी, जा कारी नहीं पहुंदा सी, उमंजे ते लेट्या रेंदा, ना बैठ सकदा सी, ना बोल सकदा सी, हाँ सुन जरूर सकदा सी, कोई गल तिर तो वालला दिते गई सान ते सिर्देख पासी उप्रेशन दा निशान सी, मैं ते सपना दूए उदी हालत वेक के हैरान सी, ना सानू किसी ने दस्याते, ना पुछन दी असी हिम मत कीती, जो गलना सारे जने कर दे सान, उवी सानू समझ नहीं आउं दिया सान, पर बहुत काट सी, कई वरी उल्टी भी कर दन्दा सी, कदी-कदी उदी हालत बहुत खराब हो जान्दी ता उनू पीजी आई लेके जाना पन्दा, पापानू इस सारे पासी पाच दोड करने पन्दी, क्योंके दादा जीनू स्कूटर चलोना नहीं होंदा सी, उवी गुर्द चे रजीब अजीब लगदा रहा, एक साल बाद काके दे जनम तो बाद सानू लगया, के रबने छोटे नू फेर पेस दता है, गुर्लीन ने PMT पास कर लिया सी, पर सीट उनू पंजाब तो बार मिल रही सी, उनू बार जाके पढ़ना ने चाओंदी सी, कारी रहना चाओं रहना चाओं दा के उनू पापा दे कोल्री रहनां चाओंदा, एक दिन मोना ने पापा Turnsाअulle कहा देता, पापा मैं ने पौपा ने चाओं मैं ट।री करनी रहना हंता, पर क्यों, जी प्लीक करनी सी, पर में जरूर इन कलिफ कटनी सी, कल्ले रहना दी, क्यों मैं पिछले पांच सालां दा परेशान होंदा फिर दा हर हफ्ते बसांच तक केखांदा रहां। पांच चुप चापर सोई च चलेगी। उदे वतीरे विच जिडा खड़ पुणांसी उद्धिनों दिन कटदा जारेयासी। पांच सालां तो उन गुरलीन तो अजीब जया पैया उन लगपिया सी। उन कुछ वी सिद्धे कैन तो डर्दा सी। इस गुथीनों सुल जान लई वी आउ गुरलीन कोडी चल देया। पापानू सैत विच वी काफी दिल्चस्पी सी। अंग्रेजी, पंजाबी, हिंदी, तिन्या, प्रिशामा विच उनानू मुहारत सी। पढ़दे था बौती सान, कदी-कदी लिख देवी सान, कहाणी, कविता, लेखाद। ज्यादा तरू पंजाबी विची लिख दे सान, ति उना दिया रचनामा पंजाबी ट्रबियून जग बाणी आदक बाराम इच पदिया रहन दिया सान। कदी-कदी मैं भी उना दिया कहाणियां पढ़ लें दिया, पापा ज्यादा तर फर्स्ट पर्सन विची लिख दे हन, उना दा मुख पातराम तौरते मैं हन दै, उना दिया ज्यादा कहाणियां पढ़के लग दै कि उना ने ज्यादा तर अपनियां कहाणियां लिख दे हन मैं कई वरी सोचया कि ओनानू थर्ड परसंच लिखनू का पर एनी हिम्मत ना कर सकी शुरू तो ही नहीं ये कहना तो ठीक नहीं है पहला पहला तो पापा बड़े जॉली मूट ची रहन दे सान हस मुक छोटी छोटी गालते कोई न कोई टोटका सुना के सब नुह साओंदे रहन दे सान पर दो तिन सालां तो ओना दे चुप विचवादा हो गया सी खास करके छोटे दे पूरा हो जान दे बाद हमेशा गुम सुमजे रहन दे मैंनों ओना नल गलां करण तो हमेशा डर लगता एक दिन ओना दे कहाणी जग बनी चपड़ी पच्चतावा पोस्ट मॉर्टन दे रिपोर्ट तो साबत हो गया के मैनेजर रमिंदर सिंग दी मौत जहरीली चीज खान करके होई है काफी दिन लाग जान करके अंतम सस्कार तर्मशा लई करना प्यासी ते हुणोना दे कारवले समान बनन लई हरी पुराई हुए सान सार्यानी अखा सुजिया हुए सान किसे ने दो हफ्ते तो चैन नल रुटी नहीं खा दी सी पर मिंदर सिंग दे सौर्यान वलों कोई भी नी सी आया सारा पिंड हैरान सी के स्तरा दे बंदे भी दुनिया चान कोटो काट जिना नी कुछ सोच दे जीने स्रीगुरु ग्रंद साब दी हजूरी च लामा लिया सान उस बारे भी लोका निया दो रामां सान कुछ लोग के कह रहे सन के उस्तेकार वल्याने उन्हों नहीं आउन देता होईगा ते कुछ लोग कह रहे सन के इस सारे फसादी जड़ी हुए पर किसे भी गल नाल मैनेजर साब दी आत्मानु शान्ती नी मिल सकती सी सुलेखा मकान मालक दी नोकराणी नी आके दस्या दीदी परजाई जी आ रहे सन सारी अचानक चुप हो गई उन किसे नी की कहना सी कहन दा फायदा भी की सी गुड़ी मैनेजर साब दी छोटी पैन अपनी मानु कह रहे सी बीबी हुन चोपरें मैनेजर साब दे पिताजी उठके गुर्द्वारे बलनू तुर्पए अजे भुए तकी पहुंचे सान के द्वेंदर कार उना दी नू हुन का दी नू उना ने सोचया पुबा मार्दी उना दे पैरां विच चुक्के लेटी गई वो बड़े शशो पंच पह गई डौर पौर जे होके उत्थे दे उत्थे खड़े रही ना कुछ बोले ना ही दिवेंदर नू चुक्या अखांचो हंजु वेजी में सोक गई हौन पिच्छेओं किसे दे शायद गुड़ी सी अवाज आई होन की पखंड करन लगी है खाता गया मामाती यहां साधे मुंडे नू दिवेंदर अपपे उठी उधी आखां तो इंज लगदा सी के ओ भी कईया देना तो रो रही है हड़ियां दी मुठ ही रह गई सी हुन सुलेखा अपनी माल करनू कह रही सी बीजी देखो की हाल होया एद्दा दे मापयो भी ना होन किसे दे पिताजी एक पासी होके निकलन लगे ता द्वेंदर फेर उना नाल चिम बड़ी गई पिताजी मैनू माफ कर देओ मैनू माफ कर देओ पिताजी फेर मिटी दे बुत वांग खड़े हो गई जिस्तरा उना दी जबानी सित्ती गई होए पर हुन उना दी अखा विच्चों भी पाणी दिया नदिया वै तुरियां सन मसाई उना दे मुओ निकलिया पुतर माफीता रबतो मंग होन इन्ने चिर्वेच पिछ्चियों द्वेंदर दी माँ ते पेओ भी आ गए उनाने द्वेंदर नू सौरे तो वखरा करन दी कोशिश की थी पर उन पिताजी नाल होर भी कुट के चंबड गई उन रोन नालोने वापस्ताने आजना प्यो बुलिया जो आया सो चल सी सब कोई आई बारिया माने क्या उन पिताजी ने जोर नल्द विंदर नू अपने तो वख कीता ते होले जी क्या तीरज राख पुतर रब बले करेगा ते उ गुर्द्वारे वलनू चल पै जिवियों नाने कुडम ते कुडमनी नू देख्याई न हुए देखले ए ऐसाड़ी इज़त थे असी हुण एनी दूरो आये हैं कोई द्वा ने इसलाम ने कार्चाड के तुर पै रसी साड़गी पर वट नी गया हुणी पर मात्मा तो कुछ डरो गुड़ी जो मानू चुप रहन नू कहरे इसी आप चुप न रह सके एत्यो कोई व्याख खाना आये हैं जड़े तो अनुचा पानी पुछी है उन सानू खालो तेरे तो अपनी मानू अगनी लगई ता ज्वाईदा की दुख हो ना सी पता नहीं केड़े कर्मा दा फाड मिले आये सानू जड़ा तो अड़े वर गे कंजर पल तेरियां आग गल्ला सोनके तेरे परादी आत्मानू केड़ी शांती आजो त्यो कुडी नू अपने नाला के रोन लग गई एधर दुविंदर भी अपने वड़ी ननान दे गाल जा लगी एक ही होया एक ही हो गया पैंजी एक ही हो गया मैं जिदने तो गई सी रा विची क क्यों ना मर गई मैं क्यों हुन तक जीन दी रही पिच्छियों दुविंदर दी मां दी आवाज आई कर्मी आपो अपनी एस उनके गुडी दी मां ना रह सके तू ता आई मेरे पोतनू खान सी तेरी मां ने डैन ने तेनू अपने का रवसन ही नहीं देता उन किसे होर नू खाएंगी डैन के दानिया मामा हन दुविंदर नना नू छड़के सासदी चोड़ी च जाड़ी गी पता नी सासदे देल च की ख्याल आया शायद पुत्तर दी लिखी होई आखरी च टी याद आगई उती नू छड़के नू नल चे मबढ़ गई नीती ये तूं क्यों चले गी तो अनू तो मैं पहले ही किया सी इनू की करना है इनू लजा के उनू बाकी समान नाल ले जाना है ता इनू ता नाल लेओना ही पेड़ा सीपियो बोले है सरदार जी कुछ ता शरम करो एवाज मैनेजर साब दे मकान मालक दी सी अके मुर्दा बोले खपन फड़े इस तरहां दे बेवकू बन देता बई मैं आज तक नहीं देखी अगलियां देकार मुसीबत पाई हुई है उवी तो अड़ी पाई हुई ते तो अनू सुमान सोज दे नहीं जी एनाने सनुकेडा काट दुखी कीता है साल पार कुडीनू एनना तांक कीता के कोई दुश्मन भी ना करता दस सिना लेवी कुडीनू साड़े कोलनी पे जया सारे दें त्योहार भी लंग गय प्यो बोले नाले जी जान वाला ता चला गया उनू रोंदे रैन साड़े ता गुरुजी कह गे ने हर्ग सोगते रही ने आरा इमाधी अवास सी शाबाशे माधे शाबाशे प्योदे सेंख साब जदो मैनू दस दे सी ता मैनू यकीन नी सी ओंदा पर हुण मैं केना कि जे उना ने फिटे मूं मांदा ते फिटे मूं प्योदा चिठी च ल रो रो के अखां घराब करेंगे पर मां दी अवास सुनके दवंदर फिर पुबा मार के रोन लग पे सी माता जी मैनू मार देओ मैं हुन जी के की करना है ते माता जी ते दो में हाथ फड़ के अपने गड़े तक लेगी ते होर गुड़ी बोली हुन मानू फांसी लगवा पेंजी तुसी क्यों नहीं मैनू मार दे पर हुन एद्धा नहीं गल्ला ना करो मैं जो किता सी ओधा फड़ मैनू मेल गया पर रब दे वास्ते हुन मैनू माफ करो मैनू जो सजा देनी है देलो पर मेने ना मारो असी की सजा देनी है सजा रब देगा तो अनू सानू ता त उसी शांती नल रहे लेन दिव बसुनले मिन्नी माने किया तेरी यह इंबाम अडियां साने नानू मिलनवास दे। यह नी बदल सकते चल उट तुर चलिये गड़ी ओन विले तक जस बीर कोल रहने या। तुसी चुप नी कार सकते हुनकता चुप करो दुविंदर ने मानों जवाब देन दी हिम्मत किते। असी की कीता है प्यों बोले चल तोर हुन समान समून बाच दिल्ली देखलांगे। दुविंदर चुप रही शायद प्यों सामने बोलना नहीं चौन दी सी। चल हुन तोर किते की। एथे तु हुनकी करना है गुड़ी फेर ना रह सके। अग्गे भी ये ने एथे की की थे। अजे मां पे उखान नू बाकी पहे ने। तो अड़ा तेड़ता बड़ी छेती पार गया। दुविंदर दी मा ने उनू बाँव फड़के खेचया। चल मैंनी जाना। एत्धे तु की करना है। हूनी ता एथे मेरी लोड है। तेरी एथे कदी भी लोड नहीं सी। हुनकी होनी है। इनानू मेरी लोड ना होएगी, पर मैं ता इती ही रहने। सारी उमर किदा रहेंगी, हमें बेवकूफ ना बन। जिस तरह मैं पिछले दो मीने कड़े हान, उसे तरह सारी उमर कटांगी। तुसी मैंनू कदी भी कोई अकल दा काम करनी नी देता। पियो ने भी बाउं फड़के खिचया, चल तुर। दुविंदर ने चटका देके बाँ छुडाई ते चीकी। मैं क्या ना मैं क्या ना मैंनी जाना। जे ना दा पुत्तर गया है ते मैं उधी कमी ता पूरी नी कर सकदी पर थोड़ा साहरा ता बन सकदी है। उन्हें पियोदा लिहाज भी हुनला चट्डिया से। तेरा दिमाग खराब हो गया। दिमाग तो अड़ा खराब है। जे तुसी मैंनू ना ले जान दे जान दे जा फेरी गलती मन के छट जान दे ता ये नी सी हुना। पर तुसी अपनी होम में विची ए पूल गय के तो मैंने जाना। पुतर तु ओने थे की करनाया। मै अपने पापान दा पचतावा करनायां पिताजी प्लीज मैनू अपने फुतर नहीं ता नोकर सम्झके राखलाओ मैने जाना॥ मैं सारी उमर तु आडिसेवा करांगी। पिता जी ने कोटके उन्हों गालना लाले आते अखां विच्चों हन्जू फेर फरल फरल वगण लगपई। दुविंदर दे मापयो हून डौर पोर्य वंग आला द्वाला देखदी होली होली तूर पैसान। दुविंदर नू छटके। पतानी क्यों कहाणी पड़ंतो बाद मैंनू लगया कि एक कहाणी में पहला विकिते पड़ चुकी हैं। चेरे ते पैन दी नजर नाल मैंनू लगदा के पापा नू अंदर ही अंदर कुछ खाई जा रहा है। ना ओ किसे नल कुछ बोल दे हन थे ना ही कदे हस दे हन। उनना ने कदी किसे चीज दी मंग नहीं कीती। कदी कोई शिकायत नहीं गेती। जिस विले भी थोड़ा भी वक्त हुंदाओ किताब लेके बै जान दी हन। जां कापी ते पैन। उनना दिया रचनावां दे चपंदा के राद दिनू दिन बद्दा जार्या से। प्रीत लड़ी, अक्स, सिख विर्षा, एब्स्टेक्ट ओफ, सिख स्टाडीज, स्पोक्स्मेन पर अपनी छपी रचनावां देखके भी हुनोना नू पहला वर्गी खुशी ना हुंदी। शायद हर खुशी दा अपना-पना समा ते उमर हुंदी है। पापा दी ये उदासीन ता वेह के मैनू अपना बार जाके ते होस्टल चे रहके डॉक्टरी करना बे मतलब जया लगण लगा। मैं ये वी मैसूस कार रही सी के मेरे इस फैसले नल सब तो ज्यादा दुख पापानू हुएगा। पर पच्चतावा पढ़न दे बाद मैं अपने आप विच अजीब जे तब्दिली मैसूस कार रही सी। मैंनू पापा इसा मसीव आंग कुर्बानी दे पुतले लगण लगण लगपै सी। मैं मैसूस कर दी कि पहला तो कदे किसे नू कुझ कह के अपनी नराजगी जार भी कर लेंदे सन। पर हुनो किसे नू कुझ ना कहन दे। दादा दादी जो फर्माइश कर दे उनू पूरी वाल आके पूरा करन दी कोशिश कर दे। असी भी जो मंग दे उन बिना दोबारा याद कराई छेती छेती ले आदेंदे। मम्मी जे कदी दादी बारे कुझ कहन दी ता चुप चाप सिर नीवा करके बैठे रन्दे। कदी-कदी उन मम्मी दे वाली वेखते रन्दे। विचारगी दे आलम वेच जिमें केना चौंदी होन। पागवानी होन मैं दास की करा। एस उमर वेच उना नू की कहां। तुहीं सबर तो काम लेला है। मैं ता होन बहुत टोट चुक्यां। कदी-कदी उन होली जे केंदे। तैनू ता कई बार केया कि एक कन्नो सोन के दुझे कन्नो काड़ देया कर। एस उमर वेच होन ता उपनी आता चड़नो रही। इनना केंदे केंदे उना देचेरे उत्ते एको दासी दी लेर छाजांदी। त्यो थू हटंदी कोशेश कर दे। उना विच किसे दा सामना करंदी हिम्मत खतम हो गई लगदी सी। पापा दी पस्नालिटी ते होन दी पस्नालिटी वेच जमीन असमान दा फर्क पह गया सी। पर कर दे महौल तो लगदा सी कि उना दी हालत किसे दे नोटिस वेच नहीं आई सी। जह सारे अपणियां छोटियां छोटियां तृष्ट नामा अपणियां अपणियां होमे दी पूर्ति विच इन्ना रुज्जे हुए सन कि उनानू कर दे को कमाव व्यक्ति दियां लोडा नजरी नी सी आ रहे हैं। दादा थे दादी जी दियां, अपनियां ही चिंजडियां नहीं सन मुक दियां, उपरो उपरो एही जाहर कर दे सन कि उनानू पापा दी बहुत चिंता है, अक्सर दादी ममी न लड़ दी, तो मुंडे नू कुछ घाणू नहीं दि, ओ किदा दिन रात सारेयां ले लगा रहन होन वियो रोस वेरे सात वजे निकल जान दा, कदी गड़ियां चे तके खांदा फिर दा, कदी बसांच ठांड होवे, मी होवे, नेरी होवे, रात नू साड़े नौ बजे वड़ दा, की दे लई, न्याने आंदी पड़ाई खराब ना होवे, उनू कुछ चाईदा नहीं उन्ता दुद्वी नी दिन्दी तुओन, उही जो मसरांदी दाल बना के राकदिनी होदे मूरे, कदे बंदा कोई मिठी चीजी बनालन्द है, कोई फ्रूट उनू दे दन्द है, मैनू लगदा के ममी येना गलानू सून दी नहीं, सुगों कई वरी मैनू मैसूस होंदा, क जिद्दन दादी ने गलांकीतियां हुंदियां, उद्दन रोटी भी देरनल बनोंदी, सबजी भी बेकार जी बनोंदी, कई वर छुटी वले दिन दादी आप पापानू गलास विच दुद्ध पाके दन्दे, पापा सार्यां वल वेख दे, ममी, दादा जी, ति दादी, आप सार्यांने चाफडी हुंदे, उद्ध पिनों मना करदन्दे, चावी ना पिन्दे, ममी दादी वल देखती, जिमें कैरी होवे, लेले मजा, पर दादी भी अपने प्योधी ते निकल्दी, उन्हें कदे चूट मूठ वी ये नी क्या के शामनू चादी थां ना क्यान्दे, पापा कदी कदी क्यान्दे वी कोषड सार्यानू ही मिलना चाईधा, तदाधी तूट के पंदी, क्यों सार्यांन और कोई ठेक है, दिल्ली देखता नइए सि, तारी इसनी पापा क्ल लाई यद्धा किलो दोद पिन्दा सि रो मोई न्याने पोवां, कोली बैठे हून, तु इना ज्यादा काम करता हैं, सारा दन बार कमता हैं, तेननो कले नुचाही दिया, कोई ना कोई ताकत वली चीज, पापा कुछ ना कहन दे, चुप करके बार चले जान दे, पर उना दे चेरे उते हुद दासी दे के गैरी लकीर केची जान दे, कोई उसो दास कि दे लकीर नो नोटेस ना करता, ना ममी दुद ले आउन दे, ते ना दादी केणू हट दे, विच विच दादा जी दी भी, दादी दी हिमायत कर दन दे, पर किसे नो मैसूस ना हून दा कि इस कटना, चक्कर दा, पापा दे की असर हून दा है, पाग, अट, इनी दिने एक दिन दिली तो फोन आया, मैं फोन देखोल बैठी सी, इस करके मैं फोन चुक्या, हेलो, कौन बोल रहे है, मिन्नी है, तुसी कौन बोल रहे हो, कौन, गुरलेन, बेटे पिछाणिया नहीं, मैं नाना बोल रहे हैं तेरा दिली तो, मेरा दिल कीत के का मैंनू कुई सुपना उना सी कदी अगे फोन किता हुए ता पता लगे की दी अवाज है। ए गल्द साच है के जदू ते यसी उध्योग सिटी चाहियां साधे का अर फोन लगा हुया है। पर एक वारी भी मेरे नान के अवलों के से दा फोन नहीं आया। नाई मैं पापानू कदी नाने नाने ते मामे मामियानू फोन कर दे सुनिया। एथो ताक के जदू दादी दा उप्रेशन होया सी दिल्ली ओधूं भी पापानी उनानू फोन करन दी लोड नहीं समझी। जद के उनाद आपना मामा उप्रेशन दे दोरान वी ते तो बादवी हस्पताल बेच्ची सी। गुर्लीन हेलो बेटे ममी नू बुलाईं। ममी ने आके फोन चुक्के आते बिल्कुल होली जी बोली। हेलो। कौन। पापाजी। सस्षिकाल की हाल है तोड़ा। ममी नू बाँ तो फड़के लाया। जनवरी दे महिने विच वी की होया। मैं पुछया। ममी अक्खां ते हाथ राखके बैठी रही। ममा की होया। मैं ममी नू बाँ तो फड़के लाया। की कुछ नहीं। कुछ नहीं ते फेर एकदम परेशान क्यों हो गए। ओ है न सुगंदा ममी उदे प्रादी डेठ हो गई। फेर वी तुसी इनने परेशान क्यों। उदा पोग है अगले संडे नू। मैं प्रशन वाचक नजरानाल ममी वल वेख्या। तेरे नाना जी कहन दे हन पोगते आना जरूरी है। क्यों। मैं जान दी सी के सडे थो ममी दा जाना लगपग असंभव है। दादी जी दी सेथ करके उस अनू छड़के किते भी नहीं जा सकदे। सारे करदा प्रोग्राम ही विगड जाएगा। क्यों। तुम अजे नी समझेंगी। ममी रोण हकी हो गई। मैं केना चोंदी सी, छोटे दे पोगते ता मसी भी नहीं आई सी। उकाके दे जनम देनते भी नहीं आई सी। हुन तक उस अड़कार नहीं आई। उन्हुनी नाना जी कहन दे भी जाना जरूरी है। पर उस समय में चुपी रही। पता नहीं ममी पापा दादी ते दादा जी विचकार की गाल बात होई। पर ममी पापा दा अगले संडे नू दिली जानदा प्रोग्राम बन गया। दो दिना दी गाल दादी ने अनौंस कीता। दो दिन असी सारे कड़ी सक देया। पर मुंडे दिया चुटियां ना करायो। होर ना रह पें उथ्थे जाके। तेरा पता कोई नहीं। तेरा नू जिद्दां हो केंदेयां तू उद्दा ही कर देया। उथ्थे जाके तेरी मत ते पड़दा पैजन दै। एमें पड़दा पैजन दै, मैंनू नी पता है दी पड़ा इच फर्क पैजन है, नले येना दी चुटी कित थे है, मेरी चुटी दी गल करें ता, मेरे कोल ता एक भी चुटी नहीं, मैंनू ही पता कित्दा चुटी लई मनाया सावनू, पापा दी अवाज वेचा जीब जया दर्द सी, उनना दे चेरे तो नूर बिल्कुल ही खतम हो गया सी, पाग नौ, मेरी जिंदगी भी कोई जिंदगी है, कि मैंनू अपने अपनो मर्द कहान दा कोई हाक है, मेरी तरम पतने जिनू सारे कहन दी हन के दबी हुई है, कुटी कुटी रहन दी है, उननू अपने गल मनोन दा पत है, किद दां थे किदे तो मनोनी है, उननू सारी समझ भी है, ते उदी सारी सुन दे भी हन, पर साड़े लही ता ओ डौर पार जी बनी रहन दी है, जिवे विचारी जी होवे, पिछले शनीवारो दा तरिया चरहतर वाला रूप देखके मैं हरान रह गया, दास रहा हुआं कि तु मैंनू क्यो दास रही है, बोल दे नहीं, मैं की बोलने, तैनू पता के में लगा, फोन आया सी पापाई दा, मैं ओदे बल हैरानी नाल देख्या, गोगे दे साले दे पोग दा फोन कर देता होना ने, ओदे कार मुंडे होन दा, मुंडे दी लोडी फोन दा फोन करन दी लोड नहीं मैसूस किती अना ने, चिठी पाई था सी, छे मिने बाद, मैंनू ता तु ओ भी नहीं सी दसी, मैंनू तो उत्थे जाकी पता लगया सी, तुसी केड़ा पुछे आ सी के चिठी विच की लिखया है, मैं हून केड़ा पुछे अभी टेलिफ पुन आया सी के नहीं, उन तुसी लड़ाई करनी है, इस पिछे, उदा भी की नतीजा निकलना है, जाना है अत्वार नो उत्थे पोगते, जाओ मैं किड़ा मना कीता है, मैं एकली जान दी चंगी लगूंगी उत्थे इस मौके, मैं बिना बोले उदेवल देखया, छुट ओन तु कलेश पोणा इस गल ते, पापा केंदे सी साड़ पोगते जाना बन दे, एथी माता जी भी केंदे जाना चाहिदे, अग्गे तु माता जी दियां कि नियांको मन दियां, पापाने तेरी पैननू नहीं क्या सी, छोटे दे पूरे होन समें, के सके पान जे दे पोग ते ओधा भी ओना बन दा सी, साली कोड किर ली जई, हुनता ही नहीं आई, उनू नहीं क्यांदा कोई, साड़े गल चंग उठा देन नहीं है, मैंनू गुसा चड़ गया सी, देख लाओ फिर, जे तुसी एथे नां गये ता मैं फिर बिल्कुल बाइकार्ट कर देना, सारे कैके मैं सौग या सी, उनी अगले दिन मेरे दफ्तर जानतू बाद मानाल पतानि की गल कीती सी, उन्हें मैनू अपनी सौग दे के जानता होकम दे देता, अपनी सोरे आँदे जाके हमेशा मेरा खून सड़ दै, एता साले दे सौरे आंता कर सी, अपनी इस्जत के दंबनों मैं अंदर ही अंदर वेश कोल दा रहे हैं। उत्थे पहुंचे ता मेरी साड़ी थे उदा कारवला पर नहीं पहुंचे सन। जो दों छोटा एम्स वीच दाखल सी उदोंगे दा व्या होया सी। अते हस्प्ताल दे नेरो सर्जरी वार्ड वीच पूरी तरह व्यां दड़ ब साड़े सारे इन्ने अकलों हीने हन के किसे नू इस सुर्थ नहीं रही क्यों किसे व्यादी रिसेप्षन दे नहीं एम्स जा रही हन। अपने पांचे नू देखन जे दा ब्रेन टी उमर दा प्रेशन होया है ति जो पिछले दो मिन्या तो मौत नल संगर्ष का रहे है। इ जड़ी वाड दे सामने टपदी आई ते मेरी तरम पतनी नू केंदी मिन्नी आते नू देखावां कौन आया है ते सारे मेरे तो वदाइया दी उमीद रख दे मू सो जाके चले गए सान। उधे बाद छोटे दे पूरा होन तो पहलना भी नहीं ते बाद वेच भी नहीं आ अज अठ साल हो गए हन पर इने साधे कार प्यार नी पाया मू और फोट के वी एक वारी भी मैनू नी किया जी जाजी मैं आनी सकी उधो मेरी मजबूरी सी पर बड़ा दुख होया कल मूई ने ना कोई चिठी लिखी ना एक कखर मों कड़िया मेरी की लग दिया हो पर मैनू सारयां दे सामणे येनू बुलाना प्यांदा है मेरी तरमपतनी कैंदी है ओधों ओधी की हालत सी किसे नू की पता प्रेगनेंट सी ओधों है कितना ओं दे ये सालत विच अगले दी मजबूरी भी समझनी चाही दिया हुन पता लगा के परसों दे आय होई सन ते मेरी साली दियां रो रोके एक्खा सुझीया हुयां साम जिमें दा अपना सका परा मर गया हुए मेरे दिल अंदर उते बैठे बैठे चुरियां चल दिया रगया कि इथी अपनी तरमपतनी नू पुच्छा कि हून नहीं है प्रेगनेट पांजे दे पोगते हों दी दी जान निकल द साधे नालता दो बोल हम दर्दी देवेनी संजे हुए जिवें कि में उत्थो निकल के असी बास चा बैठे रब दी कुदरत देखो ते मेरी किसमत मैंनू अपने दिल दी पडास बार कड़न दावी मौकाने मिले बास चेनी पेड़ सी के रमनीक नू मेरे तो दूर काफी अ विच्चों मैसूस ता करदी हुएगी पर अपने मूँ अपने पैनपरामानू माड़ा भी कि में क्या देवे अकल ता उनानू भी हुणी चाही दिये आप साले कदे ओन दा ना नहीं लेंदे एतो तक के पिछले साल मम्मी दा उप्रेशन होया सी ओ वी दिल्ली तावी एक वारी भी देखर नहीं आए इस तो पिछले साल दो में कुडियां वारो वारी पंदरा पंदरा देन हस्पिताल चरेंगा एक टेलिफोन तक नहीं आया अपनी वारी पोत दे साले दे मौत मां दे दूरों नेडेओं चाचे दी मौत हार वारी सुनेया दे दन दे सी ओना की मिलेगा की करद महौल शांती पूरन रह सकेगा होर नहीं ता सारा दिन करद कमता सामदी एना जे एना इननी को आप्रेशन देवे सारे अंदे कपडे करदी स्वाही रोटी पंदे सारा दिन ता विचारी लगी रहन दी है इनू कादेली दुखी करने की पता उद्रों भी किनी को दुखी है मैं वी जे इनू नहीं स्पोर्ट करांगा तो होर कौन करेगा हुक मैं अंदर सब को बाहर हुकम ना कोई सचे पाशा मेर कर सुमात ते होसला बक्ष कीता करना सरबर जाई किच कीचे जे कर सकी है अपना कीता कचु नहों है जो हर पाव है त्यों रखे इक एक दिन एक मैगजीन विच रखे हुए उपर लिखे कुछ पन्ने मेरे हाथ लाग गए पहला पन्ना पढ़ देई समझता आ गई सी कि ओपापा ने डैरी लिखी हुई है ते मैंनू नहीं पढ़नी चाहिदी पर मैं अपने आपनू रोक ना सकी ते को साहे सारे पन्ने पढ पर दी पढ़ दीनू मैंनू सा चड़ गया ते कबरा ठोन लगी कुछ पन्ने अजे बाकी सन जो मैं लुका की रख लए बाच पढ़ लए वी जून 11.05 पी-म सारे राद दा खाना खान तो बाच सेर करन गई हन ते मैं कुछ मिंट ए पन्ने लिखन ली चुरा लए हन एक जातरा दा बिरतांत लिखन ली परसों लाय सान पर ओ नहीं लिखिया जा सक्या अज स्वेरे गुरलीन दे नानकियां दे जान दा प्रोग्राम सी हमेशा वांग अपने आपने आपनों तसीये देन दी पर किरेया मैं उद्योग सिटी तो तुरन दे समय तो इशुरू कर दे पर फर्स्ट एसीट सीटा होन दे बावजूद मैं रमनीक नाल इस वारे कोई गाल नहीं कार सक्या ये मेरे अपने ले किसी डर कारण सी जा ओधी चिंता कारण कि ओधी खुशी समय तो पहले नहीं खतम हो जाएगी ये हमेशा इसे तरह होन दे पिछली वारी जदो एदी प खिज़ी हों दे पर की फायदा होएगा सिर्फ रमनीक नू तकलीफ जरूर हो जाएगी जिने सब कुछ होन दे बावजूद कार नू जोडी रखन वीच अपनी पूमिका बड़े ठर में नालने बाई है मेरा की है मैं का तो एना सारी यां कलना मीची बेशती मैसूस करदा ये सोच के मैं इस मसले दे कदी गल नहीं कीती पामें बार बार मेरे अंदरों उबाल उट दा है ये साली हुंदी कौन है उस बच्चे नू सूट देन वाली जी दे जम्मन दी वदाई भी उने नहीं जती सात साल दे लम्मे समे दोरान जीनू देखनों एक वारी भी नहीं जे जीवे पात लथ जाए मैंनू कई वारी अपने अंदर कुछ टोटदा लगया पर मैं कुछ नहीं कर सकया कुछ भी ता नहीं पर सो मैं गुर्लीन नाल गाल करन दी कोशिश कीती मेरे लए ना उत्थों कुछ लेकिया यो तुसी वी उत्थे सिर्फ कपड़े लैनी जान पर उने इस मसले च उल्जन तो साफ इंकार कर देता सी पपाई सब तुसी मैंनू क्यों कह रहे हो ममीनू को असी की कर सक देया आज कल दे बच्चे बड़े स्याने ते चुस्त सन मैंनू अक्सर अपने एक जीम दी गालिया आदा जन दी है जो हर मीटिंग चु सुनों दा सी Gentlemen, we have the tendency to throw our monkey on others' shoulders. You must learn to handle your own monkey. You are being paid for it. I have enough of my own monkeys. My shoulders are not free to handle your monkeys. पर अज कल दे बच्चे अपने मोड्यानों पूरी तरहां बचा के रख दे हैं. किसी होर्दा बंदर संभालनों बिल्कुल त्यार नहीं हैं. गुर्लीन ने भी मेरा बंदर वापस मेरवल सोट देता. मेरे कैन ते कि तुसी कले नहीं जा सकते, उन्हें क्या जाता सकते हैं, पर तुसी क्यों नहीं जाओगे? कल एही गल मेरे मनीक नल किती होली जी, मैंनों समझ नहीं होंदी कि मैं इस मसले ते जोर दी गल क्यों नहीं कर सकता? मैं क्यों इन्हा हैजिटेटा? शायद कुछ डरेया होया भी, उन्हें सिर्फ इन्हा क्या, क्यों तुसी क्यों नहीं ज मैं आप इस बारे सूली टंगिया ही रहा है। मैं पर हैं एक कंटा दो कंटा। फॉर्मालिटी दे तौरते भी आई हैं। वाई डू आई गो इच टाइम एंड स्टे विद देम फॉर नाइट। जदो मैं जम्मू सी ता ममी दा उप्रेशन होया सी। किनने देनों दिल्ली हस्पिताल रही ते बाद वेच तिल्क नगर पर उना विच्चों कोई एक वारी भी हाल पुछन नहीं आया। होर होसला था की देनां सी। मैंनू वैसे भी कदी नी पुछेया की की गल हुई। इस तों वी उत्ते पिछले साले डिवड़ी ट्रेजडी होगी। असी छे मिन्ने पुझे ही लथे रही। पर इना ने एक वारी वी तुटे मू नाल होसला नहीं देता। इदे बावजूद मैं जदोर मनीक नाल आया उत्ते जंदा रहा। जंद लिया रात भी रहा। पर में साल चे कद वरी ही सी है... पर इने बावजूद सोनी रनन ने भी कदि छोटी दा हाल नहीं पुझे français ना ओग कोई होसला देता। का दिया रिष्टे दा रियं, की रिष्टे दा रियły... ऌ भी साले साले हारा सो रहे जवाई एसे करके हुंदेने, फिर भी मैं कदी ये मसला आएना मुरे नहीं उठा सकया, बस सारा कुछ सोच सोच के जिनी वरी मैंनू उथे जाना पयंदा है, उनि वरी जिनना चिर मैं उथे रहा है, उनना चिर मैं पल-पल मर दा रहlying, अपने दो चार देनों दे मापयों कोल जाके रेना अपनी शान दे उल्ट लग दे पर जे कुम्रे नले ही सब कुछ होया हुंदा तावी कियो इसे तरह ही सूच दा अजवी अपने माननू मारके म्योंना दे नाल तुर पया अंदर वड़दे सार बैठे सी के चेचुंदर मेरी साड़ी सामनी देश पई पट वट तो डू सची काल बुला की हमेशा वांग चुप करके बैठ गया थोड़ी देर बाद मैं ड्राइंग रूम वेची पई बैठ थी लेट गया थी अख लग गई इस दौरान मैसूस होया की कोई आया है शायद गोगा मै की मिटी पयार या शिंदा भी थोड़ी देर बाद थोड़ी देर ली आ गया पर कोई विचारक सांज ना हून करके हर कोई रसमी जी यें गल्ला मिची रूज या रहा I also made motions of responding without giving any peep into my real self Transactional analysis which ब्यान की थे गए, rituals थे, past times थी सार्थकता हुन मेरे पल्ले पहन दिये अखीर चार कु वजे सोनी रन केंदी, जी जाजी किस वेले आओगे फिर सादे को ली मेरे ना करन थे ओ गुली क्यूं, शामनू आजाओ अदर नहीं आज मैं जाना है काफी देर अपनियां पर माउख किरे आवा नाल पर माउन दे, कोशिश दे बाद मेरे एक एंड थे के चलो देखांगे उचले गए सुवालां दे सुवाले, के मैं पक्की ना क्यों ना कर सक्या क्यों नहीं मैं क्या सक्या इहो जैन्या ड्राम में बाजियां दा की फायदा है दुख सुख वेले कोई मदद नहीं, कोई होसला नहीं मैं रूटी दाई पुखा हां की कपड़े आंदा तुसी सारे बाथ बिजी हो ते जदो असी आये उस वेले तो अनू प्यार आजन दा है उद्धां कदी मरेज जीन्दे दी खाबर भी नी पॉने कू छे वजे मैं आउनली उठान लगा का के नू बुलांदे बुलांदे छे वाज गै ता रमनी केंदी केंदे ने वड़े पा बिने आजना छे वजे पूरी दो कुमिंट बैठ चो उने भी आके चा पेनी हैं चा पीके चले जाए as usual totally unsuspecting I sat down come she did around six in a lighter way I said तो अड़ाई इंतजार हो रहा सी केंदे वड़े पा बियाउनी बाली है उने भी चा पेनी हैं चा पीके जाना बढ़ाव चा ते चली है तुसी कित्थे जाना है पापा को तेरा केना नहीं मानते इनने चेच फोन दी कंटी बज़ी पहला पापा गई सुनन फिर चचूंदर सुगंदा दा फोन सी पुछ रही सी आरे हन के नहीं मैं क्या देत्ता चल पाई हन उत्थो इन चले जाना उद्दर मूं मैं क्या देत्ता आरे हन उत्थो जाना क्यों जरूरी है मिलना सी मिलने है रमनीक ने इद्दां दी इद्दां गल दोहरा देती ममी हुन तिन साल बाद आयो जाओ की फर्क पेंदा उन मैसूस करनगे दिल विच मेरे मूं आखीर निकले गया तो अड़े विच्चों ता तिनना सालांच एक वारी भी नहीं आया कोई ममी ते वड़ी एक कोई वारी दा बट्टा थोड़ा लोने रम्नीक ने एद्धां एद्धां गल दोहरा देते ममी दो साल ताओ परेशानी रहे कोई इना नू पुछे कि इना दी परेशानी परेशानी है साड़ी परेशानी दी कोई चिंता ने इस सारे वार्ता लाप दोरान रम्नीक ने अपने वलों कोई गल ने कीते मेरी गालोना नू रिपीट कर देवे उना दी मैंनू पापा दूद ले जान लगे ताच्छ चुंदर केंदी तुसी एना नू नाल ले जाओ स्कूटर ते उथो चापी के उद्रों ही रिंग रोड तों गोगा बस चचड़ा आएगा गुसा था मैंनू पहला ही बड़ा आर्या सी कि तूँ कोणो नू नहीं मेरे बहावते कमिट मेट करने वाले और मैं पापा नू सिर्फ इन नहीं किया तुसी जाओ जित्थे जाना है मैंने जाना जुदर वड़ी नराज होगे लग दे नहीं मैं पेज देयांगी तू जाके त्यारी कर ये सिर्फ साड़ी महराणी है जिदे खानने कोई गालनी पेंदे कोई गालनी ओर दी उन्हें इक वारी भी नहीं किया तुसी तेन सालांच एक वारी भी नहीं आए सोनी रणने ते तेरी साली ने तेरी यां कुडियान वी तेरी वरुद पड़का देने जनानी ता तेरी पहलाई पूरी तरह उना दे हत्थांच खेट रही है दो साल वियाई पर जाई दे प्रादे मरंते उत तैनू तमकी दे सक दी है जे हुन तुसी उत्थी ना गए ता मैं भी किते नहीं जाना तो अड़े रिष्थे दा रंदे पर तेरी मा तेरी पैने तो ता कि अपने पुत्तर दे मरं के नारे हुन दे बाव जूद अपने मापे उनू कोई इस तरह दी तमकी नहीं दे सक दे इकी छे स्वेर दे दस वज गई हन पर अजे कोई फोन नहीं आया इदना लगदा कि उस सारे यांदे सिर्थ ते कुछ तूड़ दे हन शायद मैं उस तो ज्यादा बेवकूफा जिनना मैं अपने अपनू मनननू त्यारा बार बार इशारे मिल दे हन के रमनीक नू मेरे नल कोई लगाव नहीं है प्यार तन दूर दी गाल है ते वो पूरे प्लान दे मुताबक चल रही है शुरू तो चुप करके अपना टाइम कड़ी जाओ ते अखीर बच्चया नू प्यो दे ते उदे रिष्टे दारांदे गुरू देना पढ़ कादियो कि चुप चुपीते बिना पता लगे, उप्यो तो बागी हुजाना इक वरी उनने अपने मसी मसर दियो दारंदे के इशारा भी कीता से पर जी एहू मेरी किस्मत विच्च है ता मैं की की कर सकदा, की मैं कुछ कर सकदा, की मैं कुछ वी कर देन बच्चियानू इग्नूर कर सकता। मेरे जीन दा की हज्ज है। दस्वां अंग। बीए सोश्यालोजी करंदे बाद गुर्लीन ने लौविट दाखला लेलिया। जिमें जिमें वड़ी हो रही सी उन्हों अपनी जिम्मे वारीदाय सास वद रहा सी। अपने परिवार प्रती, विशेश करके अपने पापा प्रती। कदी-कदी इंज लगदा सी कि उन्हों अपने लड़की होनती अफसोस हो रहा। जिन्नाव अपने पापा दे नेड़े होनती कोशिश करदी। उन्नाई उस्तों दूर हटनती कोशिश करदी। इक अजीब जी कशमकश दोना दिवेच चल रही सी। एक दिन गुर्णाम दे दफ्तर तो फोन आया ते उना नूँ छेती CMC हस्पताल पॉन चनली के आ गया। कुदर ती गुर्णी नूँ स्विले कारी सी। उन्हें अपने दादा जीनू स्कूटर दे पिछे बठाया ते CMC जानली बार निकली। अजे नेर वाला मोड मुड़े ही सन के ट्रैफिक पोलिस वाले ने हत देके रोक लिया। हाई कोट नूँ हुकम सुनाए। साधी खचाई वद उदी हो जान दी है। गुर्णी नूँ याद आया के एक बार्च पड़े आता सी। इस विशे ते उदी पापा ठाल एक दिन बैस भी होगी सी। ओ हाई कोट दे फैसले दे हक बिच बोल रही सी। पापा ए है ता अप अब नहीं हुंदा। सिखानी टोपी नहीं पाणी। पर क्यों नहीं पाणी। वैसे भी हलमेट नू तूसी टोपी नहीं गया सकदे। I don't want to enter into an argument on this issue because you are already committed to a line of thought. पर एक गल में जरूर केना के कोट ने भी की लेना है। सिखानी गल चड़ो। हिंदू ही हलमेट पाण जाना। Why should the court insist on it? मेरी सेफ्टी दी जंता, मैंनू होनी चाही दी है ना के court नू। जिनी देर मेरे हलमेट ना पाणनाल, होर किसे नू कोई नुकसान नहीं हुंदा। Court दी पुमिका कित्य है। गुरलीन जदों तू सच मुच बड़ी हो जाएंगी। I mean, when you actually grow, you'll realize that these are the कौन परे, cease to grow, beat the people. मनुखांच गुलामी दाया, सास पैदा करन दे तरीके हैं। खास करके, कट गिनती हैं ले। दूसरा, हेलमेट बणावन वाले हैं दी, लॉबी ना गलां ले, प्रेशर ग्रुप बणाके, लीडरां ते जज्जानू रिश्वत देके, हुजे फैसले कराओं दी हैं। नहीं ता 1984 दे दंग्यानी जिम्मेवार एक दोशीनू भी आज तक सजा क्यों नहीं हुई। कोट लईयों ज्यादा जरूरी मसला होना चाहिदा है, जा हेलमेट पॉण जा ना पॉण दा। उस लई नहीं किसे NGO ने PIL पाई। उस दिन गुरलीन नू मैसूस होया कि पापा दी गलविच कुछ ता सच्चाई है। उने अपने अंदर उठ दे उबालनू रोक दे हुए क्या। इंस्पेक्टर साब मेरे पापा इस वेले CMC विच दाखल हान। हुने योना दे दफ्तर तो फोना है। प्लीज वापसी ते तुसी जो करना होवे कर लेना। मैं यह थे खड़ा थोड़ा रेना। नले की गरंटी है कि तुसी मुड़ी आऊगे। गुर्लीन दा दिल कीता होदे जोर दी चपेड मारे। पर इनी देर च दादा जी स्कूटर तो उतर चुके सन। उना ने सपाई दी मुठी चीक पंजादा नोट रखिया। छेती चल गुर्लीन एमेनी बैस्ट पही दा। पंजार रुपय लेंड नालो दी जूटी खतम होगी। बास्टर्ड। फ्रोसपुर रोट ते ट्रैफिक के स्विले काटी सी पर जिमें गुर्लीन ने पार्तनगर चौक दिया। लाल बतियां पार कीतियां तागे ट्रैफिक बहुत होडी होडी चल रही है सी। गुर्लीन नूँ खिज्जे यौन लग पे। खब्यों सज्जेओं ट्रैफिक बिल्कुल भुक चुक्या सी। काराम वले होर्न वे जाई जारे सन। पर अगलियां गडियां हिलन दा ना नहीं ले रही हैं सन। शायद लाल बति हुवे। गुर्लीन ने सोचया। पर जदों दस मिंट तक कोई हिल जुल ना हुई। तो उदी बेचैनी हूर वद गी। उन्हें आले द्वाले देखिया। सारे गडियां बंद कर चुके सन। उन्हें अपने सज्जे पासे अक्टिवा बंद करके खड़ी कुड़ी कुड़ों पुचया। की गाले चल के उन्हीं रहा ट्रेफिक। शायद मुख मंतरी आया हुए है। गुर्णानक स्टेडियम। मुख मंतरी आया तांक ही है। जदों आयेगा वो लंग जायेगा। इसलिए सारा ट्रेफिक क्यों रोक रखिया। उस कुड़ी ने गुर्लीन वाल इमें देखिया। जमें कहरी हुए तैनुए नहीं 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 पता। वट दे हैल यार। इस इंडिया। वट देखिया। उन्हें क्या। तुसी पहली बारी देखिया। इते तै रोज दा काम है। मेरा अपना पेपर है दस ती वजे। दस वाज गए हन। उस सामने एंबूलेंस खड़ी है। पर इते कुझ नहीं हो सकदा। उसे पाई कईया ना लड़ चुक है। पर उभी की करे। राज नहीं सेवा दा तांक केवल ना रही है। ए लोग ता पुराने राजया माराजया नूवी मात दे गए। सारे जने कठे होगे चौक दे विच खड़े हो जान। तो उन्हों दसन के वो शेर ना आया करे। जित्थी ओना होवे ता उत्थे हैली पैड बनवाल है। आम आदमी नूँ क्यों दुखी कर दे। दादा जी ने गुर्ली नूँ चुप करके खड़े रहन नूँ किया। तेरे खेजन नाल ता कुझ भी नहीं हो न। क्योंके मुख मंतरी ने लंगण है। ए लोकाँ दी प्राब्लम सॉल्व करन लई हैं कि इना नूँ वदा आण लई है। क्यों आसी ये होजे व्यक्तियान वोटां पोने हैं। दादा जी ने उदे मुड़े ती हाथ राके उनूँ चुप करन दा इशारा कीता। गुर्लीन चुपता कर गई पर उदी अंदर ले छट पटा हाट उदी अखांचो साफ दिस रही से। दस मिंट होर बीद गई सन। चौकते खड़े सिपाई होर मुस्तेदी नल खड़े हो गई सन। अचानक दूरों हूट रानियां उचियां वाजां उचियां नीमियां वाजां उन लाग पीयां। आगया आगया कैनदे हुए बार खड़े ड्राइवर कारांच जा बैठे। सारे ने अपनियां गडियां स्टार्ट कर ले यां। जेवी मुख मंतरी दा काफला नालवाली सटक तो हूटर वजांदा लगया। उथे खड़ियां गडियां ने हान वजाने शुरू कर देते। हूण देखो सारे नू कि निकाली पैगी है। पहला सारे मरे हुए सन। उन्हों अपनियां गडियां इक दूजे च मार रहे हन। अद्दे कंटे तो मुर्दयां मांग पैए हुए अच्चानक जियों पैए हन। चौक वेच खड़े सपाई इस तरह लोप हो गय सांज में गदे दे सेर्टों सेंग। खुश किस्मती नाल गुर्लीन वाली लाइन ने अपना रा मल लेया सी। चौक वेच इस करके उनानू ट्रैफिक च फसना नहीं सी पया। उच्चेती जगराओं पुलते जा चड़े। CMC वेच आम सरकारी हस्पतालां वाला ही मोहाल सी। गुर्णाम सिंग इंटेंसिव केर योनेट चे पया सी। उनू देखके गुर्लीन एकदम कबरा गई। नक ते ऑक्सिजन मास्क लगा सी। इक बान ते गुलुकोस दी स्रेंज ते दूजी ते कुछ होड। दादाजी ने अपनी अक्खा विचाई हंजुआनू रोके गुर्णी नू अपनी बगल चे लेलें। हाथ लग जानते चीक चे हड़ा पा देन वली गुर्णी उनना नल्चमबड गई। उदे होके दादाजी महसूस कार रहे सन। गुर्णी बेटा होसला रख, वाई गुर्णी अगे अर्दास कर, सब ठीक हो जाएगा। पहले ये हुआ ही क्यों, पर हुन गुर्णी चुप रहे। चुपी नहीं रहे होदे बुल भी फरकन लगे। एक क्योंकार सात नाम करता पुर्णी निर्पो निर्वेर अकाल मौर्थ जुनी सेब कुर्प साथ किव सच्यारा हुए है कि पुड़े तुटे पाल हुकम रजाई चलना नानक लिक्या नाल। कि जब जी साथ दा पाठकदों पूरा हो गया तो मनी मन गुण गुणाओन लगी। एक ना हुकमी बक्सिये से कुछ हुकमी सदापवाई है सच्चे साथ बागया नहीं करते रहे। सच्चे पाशा तू क्यों मेरे पापानू इनने संताप चपाया हुए की गुणाओ उसकोलों हो गया। दादा जी ने उन्हों एक बैंच दे बठा देता ते आप भी उदे नाली बैठ गए। दफ्तर तो कोई बंदा उन्हों नजर नहीं आ रहा सी। आईसी यू दे अंदरों जानी सकदे सं। एक डॉक्टर ते नर्स हो थे खडे सं। कदी यों कम्प्यूटर मॉनीटर वाल देखन लगदे। जिते हरियां लाइना उत्ते थले हो रहें सं। कदी कुझ लिखन लगदे। कदी गुर्नाम दी नबस जां कोई होर हिससा टोन लगदे। गुर्लीन ता अपने ते आनविट सिर नीवां करके बैठी सी पर दादा जी लगा तार शीशे दे पार देख रहे सं। डॉक्टर दे चेरे दे हाप पावोनानू तसल्ली दे रहे सं। पर जेता की होया है इस बारे उनानू कुझ पता नहीं सी लगया। दास कुमेंट दा समाबीत्या होएगा पर दो मांदा दे पोतीनू मैसूस हो रहा सी जिमें किन्ने वरे बीत गई हन। दो में एक दुजे वल देख दे, कदी उपर वल देखन लगदे, कदी थल्ले वल, पर किसे विच बोलन दा होसला नहीं रहा सी। इनेज गुप्ता जी उना वल काली-काली आये जिमें उना दिव डीकी कार रहे सन। दादा जी ने उना वल देख्या जिमें पुछ रहे होन की होया। दुप्ता जी ने दस्या। पता नी लगगा अंकल जी की होया। अचानकी साब हाल दा चक्कर लोंदे-लोंदे डिग पाई ती भी होश हो गई। असी फटा-फटोना नू एथी लियां दा। तुसी कब रहना ने डाक्टर जोवी पुछे केना पता नहीं। मैं पांजहजार रुपए जमा करा आया। एल और सीद। मैं थी यां। तुसी किसे नल कोई गल नी करनी। थोड़ी देर बाद शर्मा वापस आ गया। उधी हाथ वेची कागस सी जो उने दादा जी नू फड़ा देता। उन्हाने गुर्लीन नू गुर्लीन उनू खोल के पड़न लगी ते शर्मा ने किया। बेटा इनू जेब चराख लाए। कार जाके पड़ी। किसे ना ले दे बारे गल करन दी लोड नी। होर के ते पुलिस केसी ना बन जाए। उन्हें गुपता जी दे कान वीच कुझ कया। दोहाने आईसी यू दे अंदर दे देख्या। डॉक्टर हिस्ट्री शीट उते कुझ नूट का रहा सी। ते नाल-नाल नर्स नू कुझ समझा रहा सी। दो देन गुर्णाम आईसी यू च रहा ते फिर दो देन जर्नल वार्ड वेच। चुटी देन वले डॉक्टरा ने गुर्लीन ते दादा जीनू एक पासी बुलाके चेतावनी देती सी। असी तो अडे स्टेटस नू देख दे हुए पुलिस नू नहीं बुलाया। उन्हों सुधारंदी लोड है। एमें ता नहीं कोई अपनी जान देन दा। की कारण है के नानू इन्हा बड़ा कदम चुकना पया। इस तो बाद गुर्णाम पहला वांग ना हो सक्या। उन्हों देखके कोई नीसी कह सक्दा कि ए उहो गुर्णाम है। गुर्णीन भी मुडो हो जै ना हो सक्या। ओ गंबेर, होर गंबेर, होर वी गंबेर हुन्दी चली गई। उन्हों अपनी हर खोशी निगूनी लगण लगई। उन्हों अपने पापा दे होर वी नेड़े हो गई। ग्यार्वां अंग। नौजवानू दियोगपती परदीप कुमार वल्लू आतम हत्या। बांसल कराणी दे मालक दी पेद परी हालत विच मौत। पैन वल्लू कतल दा दोश। सौर्यां वल्लू परदीप कुमार दी मौत दे पेद परी चुप। अखबारां दियां सुर्खियां ने पूरे शेर विच हल चल मचा देते सी। जिन्ने मूँ उनी अंगलां। कोई कुछ कह रहा सी, कोई कुछ। पर दीप कुमार दे बिर्द माता पिता दियां सुन्नी आखा मिच्चा कन दी किसे दी हिम्मत नहीं सी। नाईयों कुछ बोल रहे सन। अखबारां वाले ती टीवी चैनला वाले अपने अपने कल्पना दे कोडे दोडा रहे सन। पर सच्चाईदा किसे नूँ पता नी ल पर दीप कुमार दी मौत दा सबतो पहला उदि चोटी पैण पुनमनों पता लगा जोधो स्वेरेव बैट्टी देन पर दीप कुमार दी कमरेच गई। पर दीप कुमार अपने कमरेची कल्लाई सुत्ता सी उधी तरम्पतनी पिछले कई दिना तो अपने पिक्के गई हु परदीप दे सौरें वलनों वी कोई व्यक्ति अंतिम सस्कार दे मौकी हाज़र नहीं सी इस कारण तरह तरह नियाँ आफ वहां शेर्च फैल रहियां सान। पोस्ट मॉटम दी रिपोर्ट अनुसार परदीप कुमार दी मौत नीन दियां जदा गोलियां खा जान कारण हुई क्योंकि परदीप कुमार दे कमरे विच कोई नहीं सी ते उस रात कोई वी व्यक्ति परदीप कुमार नू नहीं सी मिलिया पुलिस ने आतम हत्या दे रूप विज केस दर्ज कीता है आतम हत्या दा कोई फौरी कारण नजर नहीं आ रिया कुझ नेडले रिष्टेदारा ने खद्शा जाहर कीता है के दा मुख कारण परदीप कुमार दी पतनी ते सौरियां वलों उसनों परेशान किता जाना है याद रहे के परदीप कुमार बांचल कराने दा एकलोता वारस सी ते पिछले साली उदी शादी उद्योग सिटी दे खोर वड़े उद्योग पती अवतार कृष्ण दी बेटी सुनीता नाल होई सी परदीप कुमार दी पैन ने दस्या के स्मौत ले स्पष्ट रूप वेच परदीप कुमार दी सौरे जिम्मे वारस न इक होर अखबार ने परदीप दी पैन दे हो आले नाली स्मौत नूँ कतल दा फत्वा दे दता सी गुर्णाम सिंगे स्त्रां खबर पड़न वेच डुब गया सी कि उन्हों आले द्वाले दी कोई सुद बुद ना रही वो हर लाइन नूँ अपने पैन नाल अंडर लाइन कर रहा सी गुर्णीन ने कई चेरां तो गुर्णाम नूँ इन्ना डुबया हो या नहीं देख्या सी पापा की पड़ रहे हो गुर्णाम नूँ जिमें किसे ने नींज चोंटाया होवे उन्हें अखबार गुर्णीन नूँ फड़ा देता गुर्णीन वो हडी जी बूलिया बिटा एक कतल है आतम हत्या नहीं गुर्णीन ने सुनके हैरान रहे गी उन्हें अखबार फड़ ली ते ब्रीफ केस विच रख ली ओधे कोट जानदा समा हो गया सी रोज एसे तरह हुंदा सी कोट जान लगी गुर्लीन अपने पापा नल एक दो मिंट गल करके उन्हें तो खबार फड़के अपने ब्रीफ केस रख दी ते पापा बाई केंदी हुई अपनी कार्च जा बैठ दी अज भी उने ब्रीफ केस पिछली सीट दे रख दे ड्राइवर वाली सीट दे जा बठी नमे कचैरी कमपलेक्स वेच हमेशा वां कामा रोली पई हुई सी सिवल लाइन वेच पुराणिया कचैरीया वेच्चों उद योग सिटी दिया दालतां लेए नमा ते खुला कमपलेक्स बनाया गया सी पर ये नीच हेती पुराणिया कचैरीया नालों भी कंजस्टिड हो गया सी तिल रखन दी था नहीं सी उसे तरा नोट्रियां दे मेज रस्तेज पहे सन कुर्सियां मेज नाल ते मेज पिल्डरा नाल संगला नल बद्धे हुए सन नियां दे मंदर विच्चों ये नादे चोरी हो जान दा खत्रा सी देवी देवतियां ते गुरुआं पीरां दी तरती उत्ते नैतिक कदरां दा इनना निगार सोच के भी समवेदन शील व्यक्तिनू शरम होंदी है बारों आण वले मुकद में बाजान देशकूटर ते कारां खडियां करनली पारकिंग माफियां ने सरकारी थांती कबजा कर लिया सी जिस थांते दूरू नेडियों जनता इनसाफ लैंड ले योंदी सी उसदे बुहे ते पारकिंग वले ठेके दार शर्याम लोट पारे सन पर कोई उनानू रोकन वला नहीं सी शुकर जज्जान सरकारी वकीलाने पारकिंग ले थां रखमी रखी हुई सी न्यू कोट से ना नाल जाने जान दे छे मंजला कॉंप्लेक्स दे ग्राउंड फ्लोर होते मैजिस्ट्रेटां, मैजिस्ट्रेटी अदालतां सांते होते जूनियर सरकारी वकील जा सेस्टन्ट जिला अधिकारी बैठ दे सन पहली मंजिल ते अडिशनल सेशन कोट सी ते दूजी मंजिल ते सेशन कोट अदालतां दी दर्जा बंदी दे अनुसारी इना मंजिलां ते सरकारी वकीलां दे चैंबर सन उप जिला अटार्णी ते जिला अटार्णी आम तौर ते सारे अटार्णी आनू सरकारी वकील जा पब्लिक प्रोसीक्यूटर ही कह दिता जन्द है इस कॉंपलेक्स विट सब तो ज्यादा कमसान ग्राउंड फ्लोर होते ही उन्द है ते ज्यादा तर मुकदमें उना दे गवा ते मुल्जिमां दे नाल सिपाही एसे मंजिल ते होंदे हन पूरे अदाल्थी कॉंपलेक्स तम हॉल कुल मिला के पार्थी न्यावांग है तुंदला जया कॉंपलेक्स ते अंदर बढ़ दे या उदासीन जया हनेरा ओन वले दा स्वागत कर दे इक वरीताओ अपने कदम रोक के पिछे बल देखते है बार दा चानन ते अंदर दा उदासीन हनेरा जय में रब्बी न्यां ते मनुखी न्यां दे परतीक वांग पेश हो रहे हूं गुर्लीन अपना ब्रीफ केस चुकी जिमें पहले गेट तो अंदर बढ़ी अंदर ले हनेरेने उन्हों पिछे देखन ले मजबूर कर देता लगपग रोजी यो अंदर तो बाहर देश आंतर नू मैसूस कर दी सी इस कौंपलेक्स वीक आनिया उन्हों वह नं पंच साल हो गया से पहले 3-3 साल वकील दर रूप वीच दे दो टाय साल सरकारी वकील दर रूप वीच इना पंजा सलां वेच उन्हें पार्ती न्यांदे इस मंदर वेच होन वलियां कपले बाजियां साजशां ते न्यांदी खरीदो फ्रोखत नू बड़ी नेडियों देख्या सी कई वरी उन्हें मैसूस किता सी के पेशाओ दी संवेधन शीलता ते विबेग दे अनकूल नहीं सी पर हर वरी सोच ने उन्हों होर मानसिक द्रिडता परदान किती सी अंदर दे ते बार दे से वखरे में नू मिटाउन ले होर प्रतिबद होन दे रूप वेच मैदान नू छड़के दोड़ना किसे चंगे इंसान दी कसोटी नहीं हो सक दे मैं अपनी पूरी समरथा नाल इस उदासी इन्तानू दूर करन दी कोशिश जारी रखांगे यहोजे समयों नू अपने पापा दी कही हुई गालियाद हों दी हने रे नू कोशन तो चंगाय केक मोंबती जगा लगे ते गुरलीन ने अपने पाँच साल दी वकालत दी छोटे ज़े अरसे दोरानी कई यहोजे यहां छोटीयां मोंबतीयां जगायां सान जिस कारण इस अदालत ती कॉंप्लेक्स वेच ओधी अपनी वीक रोशनी सी अज करों तुरन लगे गुर्णाम दे कई होई ए शबद इक वारी फेरो दे करनाच गूँज गई गुल्लीन बेटाई कतल है आतम हत्या नहीं अती कॉंप्लेक्स अंदर फैल्या हनेरा होर गुड़ा हो गया सी उन्हें छातवाल देख्या केवल एक छोटी जे ट्यूब लाइट जग रही सी जो पूरे जोर नल हनेरा दूर करन दी कोशिश वेच सी बकी ट्यूबां जाता बुझ्चू किया सान जान्टेम्टे मारे जान जीमें हनेरेनू दूर करन ले अपनी आखरी कोशिश कर रहे होना सार्या ट्यूबां खराब नहीं सान शायद काट वोल्टेज मुख करन सी इना दे ना जगन दा उमें जिमें कानून अपनी लंबे हत्थां दे बावजूद पूरा न्यान नहीं कर सकता क्योंके कई अधिक ताक्ताईना हत्थां नू छोटा करन जा मुड़ोईं वड़ देनले यतन शील रहें दिया हन शीशियां ते जम्मी कालग ते जालेयां ने बारू आण वाली रोश्नी नू पूरी तरा रोक्या होया सी पीड विच्चो अपना राब नौधी होई गुरलेन सज्जे पासियों पॉडियां चाड़के पहली मन्जिल ते अपनी कैबिन चा बेठी उन्हें अपना ब्रीफ केश खोल के अखबार कड़ी ते मुख पन्ने दी सुर्की वड़ी खबर पढ़न लगी जिमें जिमें ओ खबर पढ़ दी गई उमें उमें उधी अंधरी का जीब जीब बेचे नी पैदा हुन दी गई उदा दिल काउं माउं काउं माउं करन लगा चौन दे बावजूदू अखबार छड़ न सके खबर पूरी पड़के उन्हें अपने पिट कुरसी दी तोना लाले ते अक्खा मेट लेंगा गुर्लीन बेटा एक कतल है आतम हत्या ने गुर्लीन बेटा एक कतल है आतम हत्या ने गुर्णाम दे बोल एक कवरी फिर उदे कनाच गुंजन लगे पहला होली होली एक फुस फुस आहट वांगते फिर ए यावाज उची हुंदे चली गई जदो ए यावाज असैन होगी तो उने कबरा के अखां खोल देती है गुर्ष्यर्ण ते गुर्लीन ने इकठिया उपजिला टॉर्नी दायमत्यान पास कीता सी एक सबब्बी सी दोहानू लुद्याने दी पोस्टिंग मिली सी त्योना दोना ने को देने ड्यूटी ले रिपोर्ट कीता सी वैसे गुर्ष्यर्ण जलंदर दार्यान वला सी जिमें बच्चपन दे दोस्तानू व्यक्ति सारी उमर नहीं पुला सकदा जीवन दे हर मोड ते कठे कम करन वाले व्यक्तियान आलवी साधी सांज होर सांजा नलो वक्री के समधी हुन दिये एही हालत गुर्ष्यर्ण ते गुर्रलीन दे सी एकको दिन ड्यूटी ज्वाइन करन कारण वह एक दूझे दे काफी नेडे हुगाई सन अक्सरों अपणियां पर्फेश्णल मुश्किलान सांजियां करलन दे सन दो सालां दी सांज दे दोरानों अपनी अनिजी समस्यामां भी सांजियां करन लगपे सन गुर्शरन ता शायद गुर्लीन नाल प्यारी करन लगपे सी पामे अपने शर्मा कल्सु बाकारनों अपने प्यारदाई जहारजे तक नहीं कर सक्या सी पर गुर्लीन कोई बच्ची नहीं सी, उसनू गुर्शरन देस मोद आय सास हो चुका सी, पामियोवी चुप्पी रही सी. गुर्लीन येक बारो देस सामनी राख देती, कंटी वजाई ते चपडासी नू चाल या उनली क्या. दस वजन वाले सान, जाज साइब दे आउनदा समा हो चुका सी, ते 10, 15, 10, 30 दे करी पीपीज नू अदालत विच पेश होना पेंदा सी. सब तो पहला होन वालें जमानतां दे मुकदमें पेश कीते जान दे सान, गुर्शरन ने अख बार मेज जुत्ती पई रहन देती, शायदो एक खबर पहला नहीं पढ़ चुका सी. ये दे चेना परेशान होन दे की लोडें, ये कोई पहली वरी किसे ने आतम हत्या नहीं कीती. पापा कहन दे हने आतम हत्या नहीं कतल है, उननों एक क्यों लग रहें, पता नहीं, आज शामी जाके पुच्छांगी. स्वेरे तुरन लगे, उनना ने खबर पढ़ के मैंनों क्या गुर्लीन बेटा है, कतल है, आतम हत्या नहीं. फेर भी ये दे चेना परेशान होन दे की लोडें, कतल भी केड़ा कोई नमींगाल है, इसे अखबार विच कतल दियें कि निया होर खबरा हैं. मैंनों लगदा है, तेरे पेशे ने तेरी समवेधन शीलता नों कोण ला देता है. शुरू शुरू विचता तु किसे जानवर नों मरिया देखके भी परेशान हो जन्दा सी. याद है जदो एक वरी कतूरा तेरी कारदे थले आके दम तोड़ गया सी, तु किन्ना परेशान होया सी, किन्ने दिन तु उस हादसे बारे सूचदा रहा सी, गुर्शरन चुप कर गया. उन्हों लगया जमें गुर्लीन साची कह रही सी, रोज रोज फॉस दारी थी पोस्ट मॉर्टम रिपोर्टां देख देखके उदी मानसिक तक कठोर हो रही सी, उन्हों जदों भी कोई नमा कतल जा आतम हत्या दा मुकदमा होंदा तो उन्हों सिर्फ मिसल दा नंबर ही या चुदा रहेंदा सी, चलो हुए भी मान लेनने आ, पर तू जरूरत तो ज्यादा सेंटीमेंटल नहीं हो रही, गुर्शरन अजे भी इस केस नूँ आम के सवांगी ले रही है सी, शायद हो रही हुआ, मैंनू लगदा है गुर्लीन कुछ केंदी केंदी अचानक चुप कर जिमें फैसला कर रही हुए कहां के ना कहां, असल विच गुर्लीन नूँ गुर्णाम दा गोलियां खाना याद आ गया सी, कंटीन वड़ा मुंडा चार आकिया सी, दोहा ने चुप चाप चापेनी शुरू कर देती, गुर्शरन ने भी होर कुरे दना ठीक ना समझया, पर और वे जरूर सोचन लगा कि हुन कतल दी खबर सुन की, ओदे उत्ते कोई असर क्यों नहीं हुंदा, क्यों रूंदे कर लोंदे मुल्जम ते उना दे रिष्टेदार उन्हों ड्रामा कर दे लग दे हम, उन्हें मैसूस कीता कि उन्हों अपनी संबेदन शीलता काइम रखन खास कोशिश करन दी लोड है, के ते ओदा हाल भी पुलसियां वांग न हो जाए, जो मुर्दे हन ये जेबां विच्चों भी नोट करन दी ताक चरन दे हन, अजे तां दोई साल नौकरे कीती है, जे इंज हो गया तां उन्हें गुरलीन वल वेख्या, जो हुन काफी सैज ह हो चुकी सी, जे इंज हो गया तां गुर्लीन कदी वी ओधिन अल्व्या क्रोणा पसांद ने करेगी, ओ कुछ कैनी लगा सी के चपडासी ने आके खबर दिती के जस्टिस मुखर जी आज नहीं आ रहे, जस्टिस मुखर जी दी अदालत दे मुकद में, जिना विच सरकार एक तेर होंदे सी, गुर्लीन देराईं पेश होंदे सन, जिस दिन जज ना आये, सरकारी वकेल ले कोई खास काम करन वळा नहीं रहंदा से, गुर्लीन ने सोचिया क्यों लंच तो बाद याज कार चली जाएगे, चापी के गुर्शर ने क्यांदा होया उठ गया, चलो, त उसी ता मारो मोज्जा, मैडम अप्पां ता अपने दिहाडी ते चली जाएगे, तेरवां अंग, अखबार विच खबर चपन तो इक हफता बाद, डुवीजर नंबर छे दीक पुलिस पार्टी गुर्लीन को लाई, पर दीप कुमार दी आतम हत्यादा केस जस्टिस मुख पर जिदिये दालत विच पेश होना सी, पुलिस ने चलान त्यार कर लिया सी, पर पेश करनतों पहलना सरकारी वकील दी वेटिंग जरूरी सी, पुलिस पार्टी दुचित्ति विच सी, पहली सूचना रिपोर्ट एफ आयार आतम हत्यादी दर्ज होई सी, पर पर दीप कु कुमारी खंदे पिंदे परवार नल सबंदत सी, पुलिस उत्ते कई पासियां तो दबा पैरेया सी, इक तारा नू एफ आई आर्ट जोड देना पुलिस लेए कोई ओखा कम नहीं सी, पर मुसीबते सी कि अवतार कृशन वी शेर वेट चंगा असर रूस सूख रखदा सी, आम जय परवार दा केस हुनदा, ता हुनता के आतम हत्यादा केस क्या के बंद वी हो जाना सी, पर परदीप कुमार दे माता पिता, रिष्टेदार दोस्त मित्तर, अडे हुए सन, के परदीप दे सौरयां उते कतल दा मुकदमा चलना चाहिए, इवी पार्ती निया शास्तर दी विडंबना ही कई जा सकती है, के जित्थे व्याता कुडी दी मौत व्यादे सत सालां बाद तक भी शक्की नजरनल देखी जान दी है, अते ए मेंडाटरी है के पुलिस ओदे पती ते सौरया नुह रास्त विच लेके दाजविरो दी कनूना दे इन तहकीकात करे, एक न दे मुंडे दे सौरयां ते हुजा मुकदमा हुंदा कदी वी किया, इसे कानूनी कमजोरी दा फाइदा उठाने है कई कुडियां ते हुना दे मापे व्यात वाद लाडे दे कार विच दखल अंदाजी शुरू कार दे हन, जिस दा उदेश के बल सौखी माया हासल करना हुं सानू इस मुसीबत विचो कडो, पुलिस पार्टी दे लीडर नहीं हून ता कोई कारवाई अते चलान दे कागस पत्रों दे सामने रख दियां किया, इस सोने दा अंडा देन वाल यां मुर्गियां मुसीबत कदों तो बन गईयां, गुरलीन ने टकोर लाई, इस तो एक द अवतार क्रिशन ते ओदे साथियां ने केस नू रफा दफा करा देना है, सारे पासे उनना दे चल दिया है, उनना दे अंगलां विच दम सी, पुलिस ने कटना दे पांच देन बाद भी किसे नू गरिफतार नहीं कीता सी, इनना वड़ा उद योग पती अचानक किते हो गया सी, ते कनून दे लंबे हथां दे बावजूद पुलिस दे काबू नहीं सी आया, पावें जानकार लोग दस दे सन कि रोज रात नू तफ्तीश करन वाले डियस पी नाल हम प्याला होंदा सी, इदे बावजूद कि पहले दिन तो ही परदीप दे रिष्टेदार ते दोस्ताने जोर पाया होया सी, क्योना वरुद कतल दा दोश दर्ज किता जाए, परदीप दी पैनने गुरली नू दस्या सी के कटना तो दो दिन पहला, परदीप दे व्यादी वरे गंड सी, दुजी वरे गंड, उकार वेच इस वरे गंड नू मनाउन दी योजना बनाई जाए सन, कि अवतार क्रिशन ते ओधी पत्नी सुनीता नू लाजान दी जिद करन लगे सन, सारे आन दे समझाओन दे बावजूद के वरे गंड तो बादो सुनीता नू आप चाड़ाण गे, वो इस गलते अड गे सन, कि जे वरे गंड मनोनी भी है, ता ये उना दे कार मना जाए जावे, वैसे ओना दे ये गलान तो लाग रहा सी, कि वे दे हाथ वे ची नहीं हन, पर दीप दी सासने ता कैई दता सी, वरे गंड किसे चंगे कामदी मनाई दिये, आसी ता जिद्धन दा व्या की ता दुखीया, तुसी ता सुनीता नू बं की राख ले, जिमें जातम हत्यावे चोदे सौरियां दा बेय सूला वतीरा ते चुप चुपीता जुल्म ही है, सारी चंगी सला दे बावजूर वो अपनी तीनू लडच गड के अपने नाल लाग गय सान, इस गल दा सारे महले नू पता सी, सारिया ने उनानू समझान दा यतन किता, पर उना द करना ते जून तक नहीं सरकी सी, गलीच खड़ा हो कि अवतार क्रिशन तम की दे गया सी, मैं तो अनू सारेया नू दाजविरो दी कनून दी इनंदर करवा मांगा, समझेया की ए तुसे, उस दिन तो बाद पर दीप बिल्कुल गुम सुम हो गया सी, वरे गंड वाले दिन सुनीता नहीं आई सी, नाई ओदा कोई टेलिफोन आया सी, पर दीप दिनों दिन तेंदी कलाच डिगरेया सी, ते अखीर केंदे केंदे कुडी रोप ऐ सी, देदी सानू इंसाफ दुआओ, मेरा प्रायना ने खालिया, सारे दुनियानू हसान वला, आप दिल खोल के रोव कर रही है, एक कतल होया मेरे प्रादा देदी, पोलिस ने अजे तक F.I.R.V. ने सही दर्ज कीती, प्लीज देदी, एक कतल दा केस दर्ज होना चाहिद है, पूनम नू रोंदया वेक के गुरलीन दा अपना दिल वी पार आया, पर वे थी रो नहीं सकती सी, यो दा दफतर सी जिते उनू बड़े ओखे ते जटिल मुकदमियां दे बारे फैसला लेना पेंदा सी, वो अपने कमजोरी ये थे जार नहीं कर सकती सी, अग्गई बहुत लोग के कैंदे सुनें गय सान के कुडियां ले वकालत ठीक पेशा नहीं है, ओ वी सरकारी वकील दा, पामे गुरलीन ने अपने विहारते कामनाल पिछले दो सालांचे स्परमनू तोड़नवल महत्त पूरन पूमिकाने बाई सी, पर सदियां पूराणियां तारनावां के ते नीचेती टूट दियां हां, एक जगा पैर थिड़कया नहीं के सारी कीती कराई खूच पैजान द अपने आपने आपने मानसिक तोरते मजबूत करते सुबूत लब जिना नाल तूए सिद कर सकें, जो तू कहरेंगे अजे तक कोई वी अजया सबूत नहीं मिलेया, जिसनाल पुलिस नू कतल दा केस दर्ज करन ले, मजबूर किता जा सकें, जित्थे पक्के सबूत खुर्द बुर्द होननू इक स्किंट नहीं लगदा, उनानू ना मंजूर करन ले, जजनू कोई सपश्टी करन नहीं देना पेंदा, उत्थे पावनावां दी, जा हंजूआं दी की महत्ता है, वैसे अजे मेरे कोले केस आया नहीं, जिनना चेर मैं पूरे कागज पत्तर नहीं देख लेंदी, मैं की क्या सकदी हैं, पैन मेरी, जदो रबने सनूए दिन दखोना सी, ता रोन नल कुझ नहीं होना, य जे तु साच मुझ शांती देना चौनी हैं, जे साच मुझ समाच कोई नमी ली पोना चौनी हैं, ता जिनने सबूत कठे कर सकती हैं, वो कर, पर एक गालदा त्यान रखी, पोलिस नू दिखान तू पहला हो कागज पत्तर किसी विश्वास वाले वकील नू ज़रूर दिख कर सकती हैं, दिदी जीने मैंनू तो अडेकुल पे जे उने किया सी के इस सडे कनूनी महाल विच, जे कोई तेरी मदद कर सकते हैं, ता तू तुसी हो, नहीं ता मेरा तो अडेकुल ओन दा भी की हक सी, उन ता गुरू महराज देस फुर्मान दा यासला लेना पेना हैं, शिशने कीती, उउ उठी ते क्वारी, फेर पूनम दे गोल जा खड़ी होई, उने पूनम नू जफी पाई, उदा मत्था चुमिया ते क्या, पैन मेरी होसला रख, मेरे तो जो कुछ हो सकेगा, मैं जरूर करांगी, वेको वैगरूनू की मन्सोर है, क्या हांस, क्या बगला जाको नदर करे, जो तिस पावे नान का, कागो हांस करे, चलान देखके गुले इननो पूनम नाल होई वारता लाप याद आ गई, पर इस तो पहला उन चौनदी सी के पुलिस दा इस केस वारे की विचार है, पता लगी, इंस्पेक्टर साब कोई फड़या गया के नही, न गया, शायद गुरलीन करके, पर गुरलीन ता पुलिस दे रवये बारे जानना चौनदी सी, पूरा केस इस रवये थी निर्बर करदा सी, बोलो बोलो, छुप क्यों कर गई, उदा किसे नल चकर सी, हान जी, लोक ता केंदे ने, लोक ता ए भी केंदे सान के अवतार क्रिश पर जे कुडी दा किसे नल चकर सी, ता कतल दा केस भी बन सकता है, गुरलीन ने गरम लोहे थे हा थोड़ा मारे, हान ची नहीं जी, इंस्पेक्टर बुखला आ गया, कतल दा केस किदा मनू, मरन वाले दे कार दियाने, ता सड़े गल्च गुठा दिता होया कि कतल दा केस बन गुरलीन दे कान वेच एक ख़बर पैचुकी सी, के अवतार क्रिशन ने पुलिस नू चंगा पैसा चड़ा देता सी, केस नू के वुल आतम हत्यादा केस दर्ज करन डे, केस थां जी अजे आतम हत्यां दा ही है, मुंडे दे कार वाले आने ते दूस्ता मेतरा ने बड़ा जोर लाया, कतल दे केस लेप पर, 306 वी लाओगे, कोई वी सिद्धा स्भूत ता दिन्दा ने जी, 306 वी की दे ते लामांगे, ओता किन्नी किन्नी दूर रहें दे सान, एक दूजे दे करों, आतम हत्यादी शै वी किमे सिद्ध करांगे, ठाने दार साब्दा विचार सी के आतम हत्यादा केस पाके टंटा मकाओ, पर महले वाले वी तर ना मारननू फिर देया, ताहीं ता आज जत्वा डेकोल आया, विस आनूरा दसो के किद्धां करिये, 174 दी तफ्तीश केती, नहीं जी, क्यों? आ कागज मेरे कुल छाड जाओ ते ठाने दार नू कहो, 174 दी आपनी पूरी रखो, ये ताह उसे दन हो जाने चाही दी सी, फिर साड़े तूवी कोई गल्त मल्त रिपोर्ट मंगोगे, तेरवां अंग, आज जस्टिस मुखर जी दी अदाल्त विच बहुत पीट सी, इस मुकद में विच अगे कदी इन्नी जनता नहीं आई सी, आज जस मुकर जी ने अवतार कृषन ती होर बनाम स्टेट वाले केस वेच अपना फैसला सुन्नोना सी, पिछली पेशी दे दोरान, पब्लीक प्रोसीक्यूटर ने अपना पूरा जोर लाके, अवतार कृषन उधी पतनी बेटे ते ती दे विरुद अपने आगुमेंट पूरे का देते सन, उन्हें बड़ी जोरदार अवास्ट किया सी, My Lord, this is a clear case of abattment to suicide, इना लोका ने स्वर्गवासी परदीप कुमार नो इनना परिशान कर देता, कि उन्हों अपनी जान आपी लेलेन दा तर्स योग फैसला करना पैया, My Lord, मैं पहले ही साबत कर चुकिया, अवतार क्रिशन ने देहेजवरो दी कनून दी बड़ी बेरेमी नल गल्त इस्तेमाल करके स्वर्गवासी परदीप कुमार नो इनना परिशान कर देता, कि उन्हों अपने मापयो प्रती भी अपने सारी फर्ज पुल गया, My Lord, अवतार क्रिशन तेहो दे परिवार ने कनून दाई दुरुप योग नहीं कीता, इस परिवार ने पार्ती सब्यता पार्ती संस्कृती नू वी कलंकत कीता है, पार्ती संस्क्रेती हो संस्क्रेती है जिस्वेच पती पत्नी दे रिष्टेनू जन्मान जन्मान तक दा रिष्टा मन्या जन्द है जित्थे पत्नी पतीनू पर मेशर मान दिये ते सारी उमरों दी सेवा करना अपना तरम समय दिये पार्ती समाज बेच जवाई दी इजद पुत्रा नानों वद किती जन दिये, पर इस परवार ने इस पार्ती संस्क्रीती दियां तजियां उड़ा देते हैं, उस देश्वेच जिते नदियानों मांदा दर्जा देता गया है, इनाने मक्तोल नों अपनी बुड़ी मांदे व जी देते, इस तरह अपने जान दी कुर्बानी देके उन्हें पार्ती संस्क्रीती नों कलंकित होनों तो बचा लिया, अपनी कुर्बानी देके उन्हें मांपयों वलों बच्चेयां नू पालन ले कीती हैं, कुर्बानीयां दा मुल तारन दी कोशिश कीती है, माई लाड बन दे हनता उन्हों अपनी गल्ती दा ऐसास हुन्दे मरहूम परदीप कुमार ने अपनी मानों तिल तिल करके जल्दे हुए देखिया सी उन्हें इस ऐसास नो अपने अंदरों मरन नहीं दता कि किमे उदे मापे उन्हें हड तोडवी मेनत करके उन्हों पड़ा लिखा के इस मुकाम ते पुचाया सी परदीप कुमारों ना नौजवान विच्चुं सी जो पार्ती सब्यता दे इस दावे दा कायल सी मापे उदा कर्ज कदी चुकाया नहीं जा सकदा ते उन्हें इससे दे पैरा दिन देयां अपनी जान दे दे शायद इस कुर्बानी नल पटकी हुई पीडी ते तियां दे पटके हुई मापे उन्हों कुझ सिख्या मिल सके ते साड़ा समाज अपनियां चंगियां ते मनुखी कदरां कीमता नू लोप होन तो रोकन ले कुझ कदम चुक सके माई लॉड मैं अदालत नू अपील कर दियां के स्वर्गवासी परदीप कुमार दी कुर्बानी नू सई रंगच पेश करन ले मुल्जिमानू सकत तो सकत सजा दिती जाई खामोश जाजसाइब पदार रहने अदालती अर्दली दी इस कोशना दिनाल अदालत विच पैंदा रोडा खुसर फुसर चु बदल गया ते फिर अदालत दे कमरेच पूरी तरां चुक पीछ आ गई अदालत दे पिछले पास से स्थित जाजसाइब दे रिटाइरिंग रूम दा दर्वाजा खुल लिया ते जाजसाइब ने अदालत विच कदम रखिया कमरे विच मौजूद सारे लोग खड़े हो गए जाजसाब ने तसली नल कमरेच चारे पासे नजर दुड़ाई ते फिर आप वी कुरसी ते बैठ गये ते ना ले उनना ने सारे अनू बैठंदा इशारा कीता पार्ती अदालतां वेचे रजवाडा शाही रीत पता नी क्यों अजे तक जारी है रजवाडा शाहीयां खतम करन वालियां सरकारां ते कुल राजसी जमात ने अदालती रजवाडा शाही क्यों खतम ने कीते ना ही किसे ने इस रीत नू चुनौते दिते रीडर ने जज साहब दे सामने कुछ कागज रखे थे उना दे कान वेच कुछ किया जज साहब ने हांच से रहला के कारवाई अगे तोरं दी इजासत देती अर्दली ने अपनी बुलंद वाज चोका लाया स्टेट बनाम अफ्तार क्रिशन अफ्तार क्रिशन ते होर मुल्जिमानों अदालत विच पेश कीता जाई अर दालत विच हाजर सारयान या नजरा पिछी वलनों मुड़ गया पोलिस करम्चारियाने अवतार कृष्षन ते ओधी पतनी ते टी सुनिता नुकटैरे जिल्या खड़ा गीता सुनिता स्वर्गवासी परदीब कुमार दी पतनी सी अवतार कृष्षन ते ओधी पतनी दे चेरेते पश्टावे जा दुख दी कोई निशानी नही सी वो बड़ी दीदा दलेरी नाल सारयां वल देख रहे सल जिवें खुली चुनोती दे रहे हूं कौन सादे वरुद फैसला करेंगा किस सबूत देदार हुते अवतार क्विशन दिया नजरां के पीपी गुलीन को औरते अटक गई या सन्योग नाल पीपीवियों से विले कट गरेवल वेखरी सी दोहां दिया नजरां आपस्ट मिलियां ते दोहां चीक जेतू लिश्क नेडे बैठी लुकाने महसूस कीती जाज साभ ने विये नजरां दा टाकरा महसूस कीता ते उनाने अपने उत्ते पई पार ते जिम्मे वरी नुईक वरी फेर महसूस कीता पिछली पेशी तो बाद उनाने जिम्मे वरी दा पार कई वरी महसूस कीता सी कई वरी पिछले दो साल दी पूरी कारवाई उना दियां खा मुर्यों एक फिलम दी रील वांगलां गई सी खास कर पीपी वल्लों पिछली पेशी दोरां दित्ते गे तर कते ब्यान बार बार उना नुचन जोड रही सन जस्टेस मुखरची दिया दालत विच कुडी दे स्वारयां दे वरुद ताँ दाज वरुद कानून दिन कई मुकदमे आई सन पर कुडी दे मापया वरुद दे हो जया एम पहला मुकदमा जी पावें के अखबारां विट कई वरी खबरां छपदियां सन के स्वारियां हतों तांगा के किसे मुंडे ने अपनी जान दे देती सी पर कोई मुकदमा आजे ता किस तरह दा पेश नहीं सी हुया इसले सेद लेंड ले उदे सामने कोई केस लौ नहीं सी इस मुकदमे दा फैसला गे आणवाले इहो जै मुकदमे ले राद शेरा हुएगा इसले जस्टिस मुकर जी अपनियां जिम्मे वारी नू होर वी गंबीरता ना ले रहा सी Justice Mukherjee ने सारी उमर नियां पर केरिया बारे पर चलित इना दो मान तामा तेवी डट के प्यारा देता से नियां सिर्फ हुनाई नहीं चाईदा, हुन्दा नजर वी ओनां चाईदा Justice should not only be done, but appear to have been done अति पामें सौ दोशी बिना सजा दे चले जान पर इक भी निर्दोश नू सजा नहीं होनी चाईदी, हथले केस विच इना दोहां माप दंडा नू कसोटी बना के फैसला करना तेडी खीर से Justice Mukherjee ने वी पी पी वांग इस केस नू अपने ले चनोती वांग ले आ से अते दिन रात लाके फैसला लिखे आ से इस कसोटी दे अधारुत ते दोशियां विचों सब तो छोटे ते नाबालिक बेटे दी जमानत पहली पेशी विची मनजूर कर ले से दूजे दोशियां विचों वी ओर्तान दीयां जमानता वी उने प्रासीकिूशन दे ते पुलिस दे विरोध दे बाबजूद छेती मनजूर कर देतीयां से हाँ, मुख दोशी अधार कृशन दी जमानतों ने मनजूर नहीं कीते से एदा मुख कारणों ने दस्या सी कि अवतार कृशन वल्लों पैसे दी ताकत नाल न्या पर नाली नू पर बाबत करन्दा खद्शा से जस्टिस मुखर जी ने इक वारी फेर अदालत दे हाल विच चारे पासे नजर दोड़ाई कटैरे विच खड़े अवतार कृशन तो शुरू होके ओधी नजर पीपी गुर्लीन ते जाके फेर रूप दी जस्टिस मुखर जी दी कुल नौकरी वी साल तो उत्ते हो चुकी सी पिछले दस सालांतो उलू दे अनांजला दालत विच सेशन जाज़ दे रूपच काम कर रहा से अपनी वी साल दी नौकरी दे दोरान उन्हें बड़े कट मुखद में देखे सान जिना विच पीपी ने इनी मेनते इने जोशनाल किसे मुकद में दी पैरवी कीती होई आम तोरते पीपी पबलिक प्रस्टिकेटर खाना पूर्ती कर दे सान ते जे किसे पैसे वाली तिर जा किसे ताकतवर तिर वलों दबा नां पवे ता सरकारी वकील काटी केस जित देसन पर गुर्लीन ने अवतार क्रिशन दे पैसे दा जादू चलन नहीं देता सी गुर्लीन दिया नजरां जस्टिस मुकर जी दियां नाल मिलियां ता मुकर जी ने कजीब जी बेचे नी गुर्लीन दियां खाविच मैसूस कीती ते उने अपना फैसला सुनोना शुरू कीता चोदवां अंग पारती सब्यता दुनिया दियां प्राचीन सब्यतामा विच्चों है जिसने सारी दुनिया नू से दिते है कोई समासी पारत नू सोने दी चिड़ी के आजांदा से पारत केवल आर्थक बॉलता करके इसोने दी चिड़ी नहीं सी विद्यक खेतर विच्वी अने दुनिया नू सदियां तो से दिते है दुनिया पर तो विद्यार थी ते दार्षने के थे विद्या ते अद्यातमिकता शिक्खनों देसन ते फिर शुरू होया एक ऐसा काड़ा दौर जो दों सदियां तक के देश को लामी पोगदा रहा ते दुनिया नू विद्यादान करन वला देश अनपड़ ते गवार बनके रह गया इस दौरान सदियां समाजिक ते सब्याचारक कदरां कीमतां विच भी निगार आया विच बेटी दे पिंड दा पाणी तक पीना पाप मन्या जान्दा सी उस देश विच बेटियां नू गुमरा किता जान लगा क्यों व्यातो बाद अपने पती दे रिष्थेदारां तो जिनी जल्दी हो सके छुटकारा पाउन ते अपने माप्यां प्रती अपने फर्ज ने बाउन जिस तरह पीपी गुल्लीन कौर ने अपने आर्गुमेंट दे दोरान के आसी पार्ती संस्कृती विच पती पतनी दा रिष्था जनम जन मांत्रा दा रिष्था मन्या जान्दा है पर पच्छम दी नकल करन वाली जोकी पीडी ने इसनू एक कॉंट्रेक्ट दे रूपच लेना विकास दे अधुनिकता दी कुसोटी मन्या है इस वेच कसूर केवल नौजवाना दा नहीं है इस सोच नो फैलाओन ते पर पक करन विच अजादी तो बाद पैदा हुई पीडी दे माप्यांदा वी कसूर है रही सही कसर पूरी कर देती है विश्वी करन अधीन फैल रही उपपोगता वादी सोच ने विचार दी इनके साड़ी समाजवेचों मानवी कदरान दी लोप हो जान दा पर तक हो दारन है अदालत विच पेश कीते गए रिकॉर्ड गवाहां ते वकीलां दी बैस दोरान दो गल्लां बिलकुल सपष्ट रूप वेचुबर के सामने आया हन इकताए के पार्ती समाज़िक मानता मां पूरी तरह पच्मी पर बावदिन प्रेश्ट हो चुकिया हन ते दूजाए के पच्मी समाजवेच पर चलत व्यक्तिगत नैतिक तादा असर असी बिलकुल कबूल नहीं किता स्वर्गवासी परदीप कुमार दाव्याद दो साल पहला सुनीता कुमारी नल होया इस दो साल दे समय दोराने इस सबंद विच इनी कोडतन पर गई के परदीप कुमार नों अपनी जान देनी पर प्रोसीक्यूशन अनुसारी सिद्धा सादा आतम हत्यादा मामला नहीं सुगों कतल दा मसला है मुकदमा पार्तिया चार सैंता दीन सेक्शन 306, 302 ती 498 दीन पेश कीता गया दित्ते गई ब्याना ते पेश कीते गई सबूता अध्यदार ते प्रोसीक्यूशन कतल दा दोश साबत करन विच पूरी तरह सफल रही है किसे व्यक्ती वलों किसे दुजे व्यक्ती नूँ चिठिया जा गलबात रही अपनी जान ले लेन ले उक सोना ते उस व्यक्ती वलों इसे कारण अपनी जान ले लेना से दो हो जान दे बावजूद इसनू सवीदान दी तारा 302 अदेन कतल नहीं मन्या जा सकदा इसलई मैं सारे मुझरमानों तारा 302 अदेन कतल दे दोश्तों बाइज़त बरी करता अवतार क्रिशनों दी पतनी बेटी ते वकीलां दे चेरे ते हलकी जी खुशी दी लेर सारे ने नोट कीते जस्टिस मुखर जी ने अपना फैसला जारी रख्या इस तो बाद असी आउनेयां तारा 306 ते तारा 490 अ अर्थात आतम हत्याली उक्सोना अते जुलम दे दूशावल प्रोसीक्यूशन वलोई दावा किता गया के स्वर्गवासी परदीप कुमार दे सोरे अवतार क्रिशन सास पतनी ते बेटे ने उसो ते इनना जुलम किता के उन्हों आतम हत्या वर्गा कदम चुक्णा पिया इसलिए इना मुजर्मानों तारा 306 दिन दोशी सिद करन दी कोशिश कीती गई है ते दोशियानों इना तारावा देन सजा देन दी मंग कीती गई बचा पकने इना तारावा दे इस्तेमाल नू हसो हीनां दसे है उना अनुसार परदीप कुमार अपने कारवेच दे अपने मापयो कुल रहन दा सी जिस तक दोशियान दी पॉंच नहीं सी फिर किस तारा देन उना ने परदीप कुमार नू अपने जुलम दा शिकार बनाया जे तारा 490 एही लागू नहीं हुंदी ता तारा 306 एपलीकेबिलेटी तां अप्पी खतम हो गई प्रोसीक्यूशन दे मुख गवास अंस्वर गवासी प्रदीप कुमार दे माता पिता ओधी प्यान दी केस दी इन्वेस्टीगेशन करन वाले को जिसी पाई एक होर महत्तपुरन गवाज जिस दी गवाही नो प्रोसीक्यूशन ने काफी एहमियत दिती वोसी प्रदीप कुमार दा जिगरी दोस्त ब्यान सिंग ब्यान सिंग नाल प्रदीप ने अपने सारे दुख सांजे कीते सन अदालत ले ज़रूरी सी के ओ इना सुवालां ते निर्ना करे एक की अवतार कृशन ते होर ना ने प्रदीप कुमार दे जुलन कीता दो की उना ने उसनु आतम हत्या करन ले कुसाया अते तिन जाओना दे विहारने परदीब कुमारनू आतम हत्या करने मजबूर कीता। यह अदालत मैसूस कर दिया कि जिना हालात वेचे पाणा वरतेया मुल्जिमा लई परदीब कुमारनू उक्सोना संभव नहीं क्योंकि ओ उदे नेडे तेडे किते नहीं सन। अदालत वेचे भी साबत किता गया कि हाधिसे तो कटो कट दो-तिन दन पहला दे समय दोरान परदीब कुमार दी पतने सुनीता दा फोन टकवी परदीब कुमारनू नहीं आया। फेरो लोक किस तरीके नल परदीब कुमारनू उक्सा सक दे सन। मुल्जिमान दे चेरियां ते मुस्कान होर फैल गई जस्टिस मुकर जी ने अपना बियान जारी रख्या चार सो ठन्मे एदे दिन मुल्जिमान दे उत्ते जुलम करन्दा जो दोश लाया गया उस उते भी काफी हद तक वो परोकत तर्क लागू होंदा पर ये थे कुछ रुक के सोचन्दी लोड एए अदालत मैसूस कर दिये की जुलम केवल स्रीरक पीड ते तकलीफ नाली सबंदत है जिमें अंग्रेजी राज समें गुलामा होते जहां जिमिदारी सिस्टम अदिन मुजारें होते हुंदा सी जिमें दाज दियां लालची ससां अपनियां नुआ दे कर दियां जा करोनियां हन जिमें शिराबी पती अपनियां पत्नियां उत्ते कर दे हन शायद नहीं एए अदालत मैसूस कर दिया है कि इस सरीरक जुलम तो अग्गेवी जुलम दी परिबाशा जान दी है जा जाने चाहिए दिया, मसलन किसे नू लगातारे हुजियां चिठियां लिखना, जिस नालो नू मानसिक तकलीफ होवे, जा बिना किसे कारण अजय दोश लोनें जो साच नहीं हन, जा किसे दी बेस्ती करनें ते लगातारे परकरन जारी रखना, किसे नू ओ काम करन ले पनाए तांकी ये जल्म नहीं है, जे कोई पेव अपनी ती नल seamless हम बिस्तर होना चाहे, ते इसतरह औतरां तरां तरां दे दबा पाए तांकी ये जल्म नहीं है, ते इस मानसिक स्थेटी विच जे और तां आतम हत्या करन, तांकी पती अपने पती ये पिता, अबेढ़ में आफ सोयसाइड एक्टा दी इनको सूरुवार नहीं मनने जाने चाहिए दे अदालत विच बिल्कुल सनटा चाचुक्या से हर व्यक्ती पूरे त्याननाल जस्टिस मुखर जीदा फैसला सुन रिया से उपरोकत दिलांदे सुन दे सुन दे मुल्जिमांदे चेरे दी मुस्का वकील भी चुकनना हो गया से उन्हों पहली वरी मैसूस होन लगा के शायद वो केस हार गया आकरो वकील सी ते जज़दे शब्दांदा पाव समय दा से जस्टिस मुखर जी ने अपना ब्यान जारी रख्या ए अदालत समय दिया है अते एस समझ कोई सुनी सुनाई गलती अ अदारत नहीं है इस फैसले तक पहुंचनले अदालत ने कई दिन मनो विज्ञान समाज विज्ञान ते सब्याचार का की द्यांदा अध्यान गीता है अदालत समय दिया है कि जीवन दो जमा दो वराबर चार नहीं है मनुखी मान इसनू चार दी थां दो पांजवी बना द इस कारण ए अदालत बड़ी सोट समझ दे बाद ए समझ दिया कि उपरोकत सारे उदारन तारा चार सो ठन में एद यदेनों दे हैं। तुसी सोचोगे कि इस ब्यांदा सडेनल की सबंद है। पार्ती सब्याचारती समाजिक तार्मिक मानतामा अनुसार पुत्तर दा अपने माता पिता प्रती विशेश फर्ज है। पुत्तरां दे माता पिता प्रती अपने फर्ज हन मरहूम पर दीप कुमारे से पार्ती समाजिक तार्मिक माता पिता प्रती अपने फर्जान दे पछानि नहीं सी, वो ना फर्जान ने बावी रहा सी। वो अपने परवार दियां खानदा तारा सी, इस सुखी वस्दे परवार दे शान्त तलाव बीच परदीप दा व्या एक कंकरवांग साबत होया। व्या दे पहले दिन तुही मुल्जिम अव्तार कृशन दे परवार दे मेम्ब्राणे, परदीप कुमार नू अपने माता पिता वुरुद पड़कोना शुरू कर देता पुत्तर दे सुक शांती ते खुशी ले परदीप दे माता पिता ने उनू सुनीता दी गल्ब मनन दी सला भी दे दिती पर अपने मापो प्योदियां कुरुबानियां थल्ले दब्या परदीपे सला ना मान सक्या मानवी कद्रान नुट्यांच रखदी हुए ए दालत मैसूस कर दी है कि परदीप दा फैसला सै सी पामे ए जोकी पच्छम तो परबावत टीवी सीरियलां तो सेध लेंदी जीवन जाच दे उल्ट सी सुनीता नुए सब मन्जूर नहीं सी एक एना उख है कि वो अपने माता पिता दे बहकावी बिच सी जहां आप ही एक तक पूर ब्रांड दी हमाईती सी दुर कटना तो कुछ दिन पहला जो कटनावा हुई है उना ने परदीप कुमार दे समवेदन शील मन ते इना दबा पाया जिनों वो बरदाश्ट ना कर सक्या ते उसने इस जालम दुनिया नो चड़न दा फैसला ले लिया बच्चा पाख़दे अनुसारे दा कोई सबूत नहीं है शायदे हुजियां गलन दा कोई सबूत हो भी नहीं सक्दा इसे करके कई लोग पार्टी कनून दी इस कमजोरी दा नजैस फाइदा उठा के कही जुलम करके भी साफ बरी हो जानदे हन पर इस अदालत सामने प्रॉसी कैशन ने एक ऐसा दस्तावेज पेश कीता है जिसनों ये अदालत सुभूत मननदे हाक कविट है एक दस्तावेज है मरहूम परदीब कुमार दी निजी डाइरी पिछले दो साल दी इस डाइरी नू इस अदालत ने बड़ी नीज ते त्याननल पड़े है पूरे तथांदा बियान एक पूरी किताब दी शकल ले लएगा जिस विस्तार दी इस अदालत लोड मैसूस नहीं कर दी पर यकीनन ये दस्तावेज उस जलमदा जियोंदा जागदा सुबूत है जो परदीब कुमार दी सौरियां वलों सुथते दो साल टाया जानदा रहा है मरहूम दियां किसे दुबले इज़तदार हल दियां सारियां कोशिशां बेकार हो गया इस डायरी नों प्रोसीक्यूशन वलों इंडियन एविडेंस एक्ट दिया देन सबूत मन दे हुए ए अदालत तिन्ना मुजिर्मानों दोशी करार दिन दे है इस जुरम लई ए अदालत सिर्यवतार कृशन नों इस कनून देन मिथी गई वद्टो वद्ट सजा दिन्दे हुए उन्नों सत साल कैद बामश्रक्कत दा एलान कर दी है इदे नाली ए अदालत अवतार कृशन नों 10,000 रुपे जुरमाना भी कर दी है शिरिमति अवतार कृशन नों आरत होन देना पे 3 साल दी सजा ते पांजहजार रुपए जुरुमाना केता जान्द है पामे के स्वर्गवासी परदीप कुमार दी विद्वा सुनीता दा जुरम भी उन्ना ही संगीन है पर उदी गरब वस्थानू ते आंच रख दे हुए ए अदालत उनू कैद दी सजा नहीं दे रही पर उनू वी 10,000 रुपए जुरुमाना परंदा हुकम कर दी है इस सारा जुरुमाना 15 दिना दे अंदर अदालत विच जमा हो जाना चाहिद है जो परदीप कुमार दी माता पिता नू दिर्था जाएगा ए अदालत आस कर दी है कि ए फैसला पविक विच अजय हाथसयां लई एक ट्रेंड सेटर सिद्ध हुएगा इस मुकदमे नू इन्ने वदिया तरीके नल पेश करन लई ए अदालत पीपी गुरुलीन को और नू वदाई दिन दी है तियास रख दी है कि अग्वे तो वी वजय समाजिक महत्ता वड़े मुकदमे नू इसे तरा मेनत जोशते इमानदारी नल पेश करया करेगी फैसला सुनदे सुनदे यां गुरुलीन दी अखांच हंजू आगे अदालत विच मौझूद सारे सरकारी अमले ने उनू वदाया देन लई केर लिया पर दीप दीप आणने आके उनू जफी पाले उधी आखांच हंजू परल परलो अगरे सन उधे माता पिता गुरुलीन अगे हाथ जोड़ी खड़े सन जवें कहरे हुन असी तेरा कीता सारी उमर नहीं उतार सकते अज पर दीप दी आत्मा नू शान्ती मिल रही होएगी गुरुलीन लेयो थे खड़े रहना मुश्किल होई जा रहे असी उन्हें अपने आपनू पूनम दी जफी विच्व छुडाया ते तेज कदमाना चल दी होई अपनी कैबिंच पहुंची चपड़ासी नू किसे नू अंदर ना ओन देन दी हिदायत देकी वो अपनी कुर्सी ते जा बैठी अखा मीट लईयां ते लंबे-लंबे साल है कि अपने आपनू स्याज करन दी कोशिश करन लगी अपने पापा दियां डाइरियां चो पड़े पने उदे मूरियों एक फिलम वां को मन लगे उनू लगा कि उन्हें अपने ही सिरों एक कर्ज लाया है उपता नी किना चेर तक सोचांच डुबी रही कि अचानक पीपी गुर्शरन सेंग दी अवाज ने उनू चुंका देता Congratulations गुर्लीन जी बहुत बहुत मुबार्का आखर तो अड़ी मेनत ते सिरड रंग ले आया Thank you very much गुर्शरन I feel greatly relieved today गुर्शरन वलों रखे व्यादे सुजानू उन्हें एक है के रोक देता सी के जिनाचेर इस मुकदमे दा फैसला नहीं हो जन्दा ओ किसे होर विशेवल त्यान नहीं दे सक्दे गुर्शरन वो दी इस पावना तो खिजवी आई सी पर ओ इंतजार करन तो लावा करवी की सक्दा सी अज जोने गर्म लोहे ते ही सट मारंदा फैसला कर लिया सी शुड आई मीट यौ पैरंट्स गुर्शरन इस तो पहला कि असी गंबीरता ना इस विशे ते गाल करिए I want you to understand certain things मैंनू साब कुछ मंजूर है अजे होर की समझन दी लोड है मैंनू कुछ होर नहीं चाहिएदा कोई दाज नहीं नहीं एक इमें हो सकता है दाज ता में लेके आवांगी मैं अपने मम्मी डैडी नू इकल्या नहीं चाहट सकती You know, छोटा ता अमरीका चला गया PhD करन Who knows whether he comes back or not जिनना चरो वापस नहीं आजांदा मैंनू मम्मी पापा दे नाले रहना पहेगा मैंनू नहीं लगदाओ साड़े को लाखे रहना पसांद करनगे इसलिए हो सकता है कि तोनू मेरे ना लाखे रहना पहे पहला है सोच लो अपने कारद्यानू पोच लो मैंनी चौनदी के बाद वेचे स्विशे होते कोई गल्द फैमी होवे ते असी भी कोट के चेरियां दे चकर कट दे रही नो गुर्शरन मैंनू समझन दी कोशिश करो ना ता मैं तो अडेली कोई परेशानी खड़ी करना चौन दीया ना ही मैं अपने पापानू छड सक दीया जे तुसी ठीक समझो तो आपने ममी डैडी नू लेके किसे वेले भी ममी पापानू मेलना आजो इस तो इलावा यूनो उच्चुप कर गई गुर्शरन कुछ दे चुप बैठा रहा गुर्णी इन दे चेरिवल देखता रहा फिर अपने मोबाइल तो कोई नंबर में लोण लगा हेलो ममा मैं तुसी पापानू लेके इत्थे आजाओ हाँ हाँ मैं तो अनू दस्यासी आजाओ बकी गला मिलके करांगे आज गुर्णी इन दे कार जाने गुर्णी इन अखां खोलिया गुर्शरन ने फोन बंद कीता गुर्णी इन ने हाथ वो दाउंदे हुए क्या थेंक यू गुर्शरन मैंनो पता सी तु मेरी हालत समझेंगा गुर्शरन ने हाथ मिला के उदा हाथ थूड़ा जग कुट्या दे किया फिकर न कर I understand सब ठीक होएगा तानवाद